Yes, hello everyone, this is day 2 of our Arjun batch, जो की live है, ठीक है, and इसकी recording अगर आप देख रहे हो, तो it's completely fine, ठीक है, बस एक चीद का ध्यान रखना कि जो recording देख रहे है, प्लीज बच्चा, एक की speed से जादा मत देखना, एक की speed से जादा नहीं देखना, सर आप कुछ भी बोल दो, हम तो डेड़ की speed प speed से जादा मत देखना, और अगर देख रहे हो, तो आपकी मर्जी, मेरा कुछ नहीं जाता, आपका घाटा, ठीक है, चलो, सबसे पहले क्या, सबसे पहले revision करते हैं, कल की class का, जब revision करते हैं, तो मेरा revision का आदत है, क्या आदत है, सर, मेरा revision का इतना खतरनाक आदत है, कि आप society में government को काम करना है, तो tax तो collect करना ही पड़ेगा, टेक्स दो तरीके को उतने, direct tax और indirect tax, direct tax का मतलब वो tax जो की, जिसका burden, directly, जो pair होता है, उसके उपर आता है, indirect tax का वो tax होता है, जिसका burden, customer के उपर, यानि कि third party के उपर shift किया जाता है, direct tax जो हमारे syllabus में है, वो है income tax, और indirect tax जो हमारे syllabus में है, वो है DST, इसके बाद हमने क्या किया सर, इसके बाद हमने, okay, इसके बाद हमने income tax law के बारे में सीखा, अच्छा हमने power के बारे में देखा, कि income tax की power कहां से आती है, power आती है constitution से, constitution में हमने क्या देखा बच्चा, कि article 265 बोलता है कि अगर आपको tax collect करना है, तो you have to have, क्या, act होना पड़ेगा, आगे to law, फिर हमने देखा, 7th schedule to, to article, article 246, article 246 का 7th schedule हमने देखा, जहां पर हमने 3 list देखी, union list, state list और concurrent list, union list में हमने देखा, entry number 82, entry number 82 हमें क्या बोलती है, tax on income other than agriculture income, फिर हमने देखा कि यार, agriculture income के उपर तो tax ले नहीं सकते, agriculture income के उपर त अच्छा, agriculture income के उपर, जो आपका क्या होता है, क्या बोलते हैं, सर, central government tax collect नहीं कर सकती, तो हमने क्या देखा, अगर central government tax collect नहीं कर सकती, तो कौन करेगा, entry number 46 of state list ये बोलता है, कि state के हाथ में power है, कि वो tax collect कर सकती है, लेकिन, आज तक किसी भी state government ने, income tax on agriculture income, कोई भी ऐसा act नहीं लेके आए हैं, ये हमने आज सीखा, अच्छा, मैंने आप बच्चों से एक promise नहीं लिया आज, I am really very sorry, एक promise बताओ, कि जितने भी आपके mobiles हैं, वो mobiles दूर रखे हैं, एक बाह मुझे लिखके बताओ, कि अगर आप laptop पे class ले रहे हैं, तो आपका mobile बहुत दूर है, और अगर आप mobile पे class ले रहे हैं, तो WhatsApp, Instagram, Snapchat, YouTube, इन सब किया जो net है, वो बंद है, इन चारो चीजों का जो net है, वो switch off है, सर ऐसा भी होता है, बिल्कुल होता है, setting होती है, आप इन चार application का net off कर सकते हैं, है न आप तीसरे room में रखा है, हाँ, चाहे कुछ भी हो जाए, जब बंद, भै, very good, very good, very good, चलो जी, बहुत अच्छी बात है, यह promise जो कर रहा है, बहुत अच्छी बात है, चलो आगे चलते हैं, फिर हमने क्या देखा, previous year assessment यह के बारे में बाते की, definition हमने ignore कर दी थी, फिर हमने मोटा मोटा main computation के उपर आगे थे, ठीक है, computation of total income में हमने देखा कि बहिया, old tax regime होती है, और new tax regime होती है, अच्छा, कोई एक बच्चा है, जो मेरे साथ revise करना चाहेगा, फटा-फट से आजओ, if anybody wants to revise with me, फटा-फट से आजओ, yes sir, yes sir, नाम क्या आपका मैं, नाम क्या आपका, sir, ishika, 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 ने पहले बोला, तो ishika को मुगा देते ह आवाज थोड़ा सा याद होने में, मुझे 2-4 दिन लगेंगे, ठीक है, ना, तो don't mind, ishika, सबसे पहले, old tax regime में, कितने होते हैं, बच्चा, कितने तरीके की slab होती है, old tax regime में, sir, 3 type की, 3 type की, पहली slab कोन सी होती है, बच्चा, less than 60, less than 60, या फिर, less than 60, या फिर, एक, या फिर एनार, या फिर, एनार, या होती है, बच्चा, sir, 0 to 2, 2, 2.5 lakh, 0, 2.5 lakh to 5 lakh, 5%, 5 lakh to 10 lakh, 20%, and 10 lakh, 30%, ओके, चलो, दूसरे तरीके से ये भी लिख सकते हैं, कि first, 0,5 lakh, 0%, next, 0,5 lakh, 5%, next, 5 lakh, 20%, and about 10 lakh, 30%, परफेक्ट है, चलो, second slab बदाना, बच्चा, 60 to 80 years, 60 years, but less than, less than 80, ये किसको लगती है, बच्चा, senior citizen, नहीं, वो तो ठीक है, resident की, non-resident, resident, resident, अच्छा, एक से ज़्यादा बच्चे भी unmute कर सकते हैं, इस completely fine है, बट ज्यादा होच-पोच मत करना, हाँ जी, इसमें क्या था, sir, 0 to 3 lakh, 0,000, ठीक है, आगे, 3, 3 lakh to 5 lakh, 5%, 5 lakh to 10 lakh, 20%, and above 10 lakh, 30%, परफेक्ट, अबो 10 lakh, 30%, चलो, last slab, कोंसी दी, 80 years, that is, 80 या मोर, 80 या मोर, यह भी resident होना चाहिए, या दोनो, resident होना चाहिए, for super senior citizen, इसमें basic assumption limit 5 lakh की है, फिर 5 lakh से लिखे 10 lakh 5% है, sorry 20%, 20%, नहीं बच्चा, कितना परसेंट है 5 to 10, 5 to 20, 20%, 5 नहीं बच्चा, ठीक है, और अबो 10 lakh, 30%, परफेक्ट है यार, very good, बहुत intelligent हो, अच्छा, पुरुवा आप आना चाहरे थे, पुरुवा फटा-फट unmute करो, yes sir, yes sir, पुरुवा, old new tax regime में कितनी slab है, sir, एक स्लैब है, क्या कौन सी स्लैब है बच्चा, भूल गया मैं, sir, वो individual HUF senior citizens उनके लिए है, जिसमें up to income अगर 3 lakh तक है तो 0% tax rate, आगे बताती है, 6 lakh to 6 lakh 5%, 6 lakh to 9 lakh 10%, 9 lakh to 12 lakh 15%, 12 lakh to 15 lakh 20%, and exceeding 15 lakh 30%, परफेक्ट है यार, यह तो बहुत अच्छी बात है, अच्छा, पुरुवा एक trick question बुच्छूं, yes sir, अगर कोई person all tax regime ले रहा है, और उसकी age 45 years है, तो 10 lakh के उपर कितना tax आएगा, 1 lakh 12,500, अच्छा, अगर कोई person non resident है और उसकी age 65 year है, तो 10 lakh के उपर कितना tax आएगा, 1 lakh 12,500, या बात है यार, आप तो बड़े intelligent हो, अच्छा, कोई person अगर resident है और 65 years है, sir, तब वो 5 lakh पे 20% लगता है, उसकी तो 1 lakh होगा, और 10,000, correct, क्योंकि, क्योंकि sir, 2 lakh पे 5% और बाती के 5 lakh पे 20%, yes sir, अगर कोई resident है 85 years, sir, फिर 1 lakh, 1 lakh, very good, और अगर new tax regime कोई ले रहा है तो, sir, new tax regime में, next 3 lakh पे लगता है 5%, नहीं, देखो, new tax regime में मैंने कल नहीं बताया था, आज बता देता हूँ, exactly 15 lakh की income पे कितना tax आता है, 1 lakh 50,000, निकाल के देखो, exactly 15 lakh पे, अच्छा, first 3 lakh कितना हो गया, sir, nil, nil, next, मतलब 3 lakh to 6 lakh, कितना हो गया, 1 lakh 50,000, 15 lakh, 6 lakh to 9 lakh, कितना हो गया, 30,000, 30,000, 9 lakh to 12 lakh, कितना हो गया, 45,000, 9 lakh to 12, sorry, 12 lakh to 15 lakh, कितना हो गया, 20%, 60,000, कितना हो गया, 60,000, तो अरे यार, पैन को क्या हो गया, 12 lakh to 15 lakh पे कितना आ जाता है, 60,000, बताओ, 15 lakh की उपर, exactly, रेक्स कितना आ गया, 1 lakh 50,000, and above 15 lakh पे क्या हो जाएगा, 30%, 30%, तो फटाफट निकालो यार, आंसर निकालो, एक्जामपल, आंसर निकालो सब लोग, आ जाओ, बस सब लोग म्यूट पे चले जाओ, अब मुझे आंसर चीए, एक्जामपल, चलो जी, जी, क्यासा आपसे भी बाते करेंगे, मिस्टर एक्स है, 89 है, रेजिदेंट है, न्यू टेक्स रिजीम ले रहा है, क्या ले रहा है बच्चा, न्यू टेक्स रिजीम, अरे वा, इंकम है, टोटल इंकम है, 6,50,000, बताओ आंसर, विदाउट हैं, अब नहीं है, प्लीज उसको इगनोर करो, ठीकर दीरे दीरे जब कॉंसेब्स बताऊंगा, तब मैं आपको सब कुछ समझा दूंगा, ठीक है बच्चा, हाजी, सबका आंसर आएगा, मेरे कु डाइरेक्ट आएगा, सौराव मेरे को direct message करो बच्चों को cheating मत करने दो श्रीदत मुझे direct message करो बच्चे को cheating मत करने दो please मुझे direct message करो सब लोग अच्छा जो recording देख रहा है भाया आप अपने दिमाग में message करो ठीक है very good सबका answer आया है text before HSE will be 20,000 कैसा आया कैसे आया कौन बताएगा अंकूर आजा अंकूर आजाईए very good evening अंकूर कैसे आया answer यह तेरा first 3 lakh नेले next 3 lakh का 15,000 and next 50,000 का 10% 5,000 यानि कि first 3 lakh पे तो 0 है next 3 lakh पे 15,000 है और फिर 50,000 के उपर 10% यानि कि 5,000 अरे वाय यार यह तो सही answer very good अच्छा चलो अंकूर आप भी करोगे बाकी सब लोग भी करेंगे और answer मुझे chat box में चीए बाकी सब कूछ सेम है बस total income जो है वो है 13,50,000 chat box में answer चीए बाकी सब कूछ सेम है all the facts are same यार आप बच्चे जब मुझे calculation करके भेजते हो ना chat box में इतना सुकून मिलता है ना दिल को क्या बताऊंग आप लोगों को ऐसा लगता है कि यार कितनी मेहनद कर रहे हो आप लोग प्लीज येस कीप इट अप बाकी सब लोग answer निकालिए डन chat box में बताना यहां मत बोलना है न cheating करेंगे बना बच्चे किसी का गलत आएगा उसको मैं पकडूँगा अभिनास आजाए अभिनाश अभिनाश आजाए अभिनाश की रतनेश अभिनाश थोड़ा सा थेज़ बोलोगे प्लीज यह सर्थ ऑके रतनेश कैसे निकाला answer बताना एक बार फर्स्ट थ्री लैट पे कितना आएगा पर्स्ट थ्री लैट पे आएगा 15,000 अच्छा क्या 15,000 क्या, सच में अच्छा, ओके मैंने एंबूलेंस को गोल गडि दिया था अभी तो फोला मेरे को तो हाट अड़ेक आने वाला है त्री लैट पे जीरो अच्छा, नेग्स थ्री लैट पे 15,000 15,000, very good अच्छा नेक्स थ्री लेग पे 30,000 वेरी गुड अच्छा नेक्स थ्री लेग पे 45,000 45,000 वेरी गुड अच्छा कितने हो गए देख तीन दिन चैनल नो बारा हो गए ना तो फिर अभी नेक्स्ट लिए 1.5 कितना एड रेट कितना परसें 20 20 परसेंट कितना गया या आपका थर्टी थाउजन ना अगे टोटल करना यार मेरा टोटल खराब है मेरी गनित खराब है टोटल करना सब लोग टोडल करना बच्छा फिरा अंसे कितना एड था रतनेश गल्टी होगे इस में एड परसे बोलना जो से बोलना कल्कुलेटर में एंप्लस मर्सी करने में दिख्तित होगी थे बाद कि वैसे तो आइसे था ओधा अचा कैल्कुलेटर को तुन्हें गल्फरींट बना लिया या अभी वाकी है अभी नहीं बनाया अभी? अभी प्यार से बाते नहीं किये ऐसे रात को अकेला बैठा है तो ऐसे calculator के सामने कि तू ही है मेरे जीवन में बाकी सब तो बेवफा हैं ऐसे कभी बात नहीं किये अभी तो नहीं किये इतने भी हम अकेले नहीं है सर है ना? देख गर्फ्रेंड जितना जल्दी बना लो उतना अच्छा है और एक चीज ध्यान रखना कि एक्जाम के पास में इसको खुश रखना है ना बहुत दोखे अचा रियल मी को अभी भी वोईस प्रोलम आ रही है भाई तु सच में मुबाइल चेंज कर ले यार ठीक है और कुछ नहीं हो सकता सरम कोपी भी लिख लेते हैं कैलकुलेटर पर गलत आ जाता है येस गुन अगरवाल बिल्गुल सही बात आपकी है चलो ठीक है पूल रहे है खितने व्यशं दिए थे साफे कुन से रिखमै ते फिर्श नमँ औरerg क कितने वाद दिए से से दंबर वन धुन के और वर त्टी के पहर्ट ऍड़u 5 दिए ते इक आंसि गलत था सुलीशन का आपको मिला वह गलत आसर आउर में किसी को मिला कोई किसी को कोई गलत आंसर मिला किसी को कोई गलत आंसर मिला सुल्यूशन में से कि अच्छा सर हमने देखा ही नहीं कि पीडियेफ नीचे भी है सुल्यूशन चेक ही नहीं किये अरे वाँ नीचे सुल्यूशन भी तो थे ना या नहीं थे थे सुल्यूशन भी है नीचे नहीं चेक किये, अरे क्या बात कर रहे हो अच्छा मुझे बताना आए ना, कोई एक solution गलत होगा मुझे बताना कल, चीक है जो recording देख रहे हैं वो confused हो रहे है कि सर हमारा तो कोई गलत नहीं आया कोई गलत नहीं था नालाई को चलो, आगे चलते हैं रतनेश आपकी आवास दीरे आ रही है तो किसके साथ चलेंगे क्या चीज खोड़ा तेज बोल लूँगा मैं आपकी वैसे आवास दीरे आ रही है अगे तेज बोल लोगे तो चले आँगे चले चलो, रतनेश अभी तक हमने सब कुछ कर लिया, अब हम करने जा रहे हैं Surcharge क्या करने जा रहे हैं बच्टा Surcharge अच्छा आपको Rathne's presentation में तो कोई डाउट नहीं है computation का नहीं ना, कि उपर उपर heading लिखते है computation of tax liability in case of Mr. X who is aged this for the assessment year 24-25 कोई डाउट नहीं है No sir, no doubt कोई डाउट नहीं है चलो ठीक आगे चलते हैं अब बच्चा आता है सर्चार्ज रतनिस मैंने कल आपको एक बात बताई थी याद है आपको मैंने कहा था equality का मतलब यह नहीं होता कि सब को equal treat करे equality का मतलब होता है कि जो गरीब है उसको benefit दे और जो अमीर है उससे ज्यादा tax ले yes or no yes sir correct है ना yes sir अब government ने क्या बोला कि देख जो 10 लाग रुपे कमा रहे है वो भी 30% के उपर tax दे रहे है और जो 10 करोड रुपे कमा रहे है वो भी 30% के उपर tax दे रहे है अरे यार नहीं समझे सर क्या बोलना चाहरे हो हम तो बात ही नहीं समझे सर आपकी एक ह है mister y mister y की total income है 15 करोड अब मुझे एक बात बता हो रतनेश कि mister x जो है वो अपने 10 लाग से उपर की income पर कितना टेक्स दे रहे है 30% 30% I am talking about all tax regime तो 10 लाग से उपर जितना भी टेक्स है जितना भी इंकम है उसके उपर कितना टेक्स दे रहा है 30% 30% और Mr. Y 10 लाग से उपर कितना टेक्स दे रहा है वो भी 30% दे रहा है तो equality हुई की inequality हुई inequality है सर equality तो है देखो Mr. Y भी उतना ही टेक्स दे रहा है जितना Mr. X अरे Mr. X गरीब है middle class है और Mr. Y अमीर है upper class है yes or no yes sir जो इनसान 15 करोड रुपे साल की कमा रहा है अगर वो भी 30% के उपर ही tax देगा और जो इनसान 15 लाग रुपे कमा रहा है वो भी अपनी income का मोटा मोटा 30% tax दे रहा है तो equality नहीं ये inequality है इस बात से agree करते हो ना एक बाद फटा फट से yes लिखके बताओ comment box में कि हा सर ये त क्या बोला एक काम करते हैं टेक्स की उपर है टेक्स की उपर टेक्स सर टेक्स की उपर टेक्स को क्या बोला गया कि सर टेक्स की उपर टेक्स को क्या बोला गया सर्चार्ज सर्चार्ज का मतलब tax on tax tax on tax ठीक है इसकी table मैं पहले आपको पढ़ा देता हूँ government ने बोला जिसकी income 50 लाक या उससे कम है उसको सर्चार्ज मिल लगेगा 0 नहीं लगेगा यानि कि अगर मेरी income 49 लाक है तो क्या मुझे सर्चार्ज देना है अगर मेरी income 50 लाक है तो क्या मुझे सर्चार्ज देना है नो सर्चार्ज नहीं रतनेस इस बात को लेके doubt है क्या कोई नहीं रतनेस याद कर याद कर रतनेस कि अगर exactly 50 लाक है तो भी सर्चार्ज नहीं लगेगा आखेब कर ना भे भी नियाद करो. अभर जब तक जब तक जितनी हरकते कर सकते हो उतनी हरकते करो. आखेबंद करो और मन में याद करो कि एग्जेक्ली 50 लेग्पे भी कोई सरचार्ज मैं वर में औफिस में क्लास लेता हूं जो मेरे स्टाफ है जो बाहर बैठता है वो सच में उसको यही लगता है कि सर पागल हो गए है ना तो आपको भी लगना चाहिए घरवालों को की पागल हो गया है मेरा बच्चा है ना लाइबरेरी को लगना चाहिए कि लाइबरेरी का इसका सब्सक्रिप्शन कैंसिल करना क्या बोला मैंने एक करोड तक तो आपको सर्चास कितना लगेगा तेन परसेंट चाहे वह ओल्ड रिजीम हो या तेन परसेंट तेन परसेंट दोनों में तैन परसेंट लगेगा अच्छा रतनेश बता मुझे एक्जैक्टली अगर एक करोड इंकम है तो तो कितना टेक्स है 15 परसेंट चाहे वह ओल्ड रिजीम हो या रिजीम हो अच्छा रतनेश अगर दो करोड से उपर है लेकिन अप्टू तो कितना लगेगा 25 परसेंट अगर पांच करोड से उपर इंकम है तो यानि कि बच्चा ये कहना सही होगा कि न्यू टेक्स रिजीम में 37 का कोंसेप्टी नहीं है नहीं है यानि कि new tax regime में दो करोड के उपर जितनी भी income होगी दो करोड से के उपर अगर income है तो total tax का कितना पसंद सर्चाज लगेगा 25 परसंट यानि कि जो new tax regime है वो slab 2 करोड पे ही खतम हो जाती है लेकिन जो old tax regime है उसमें एक और slab है कौन सी 37 परसंट इस डैट ओके यह सर अब दीरे दीरे एक example मैं करा रहा हूं बाकी सब आप करेंगे मज़ा आएगा बहुत मज़ा आने वाले रतने साप म्यूट पर चले जाओ हीना आजएए अभी हीना आएगी फिर सी आएगी आजाओ हीना आई तक समझ आया सारा प्रेशिर में तो नहीं बोल रहे हो कि सर बाकी लोगों को आ गया तो मुझे भी आई गया होगा यह घ hjäl बच्बन में ऐसा ही करते थे हम पडोसी एगया ना तो मुझे भी आई गया चलो ठीक है पड़ोसी तो कोई है पहले क्या करेंगे heading लिखेंगे heading में क्या लिखेंगे बच्चा क्या लिखेंगे हिना sir computation of total income of computation of total income क्यों लिखेंगे sorry tax liability computation of tax liability in case of individual in case of Mr. जो new tax regime अच्चा ही ना सची सची बताना कि इस heading को आप सोच पारे थे या नहीं सोच पारे थे यह सोच पारे थे जूट बोल रही है क्या आपने यह सोचा था new tax regime लिखना है यह सर या फिर तो ठीक है अगर इन दोनों चीजों में से एक भी आपने मिस कर दी, तो अगर मैं examiner हो था, तो मैं आपके number कार ले था कहने का मतलब सर सो बातों की एक बात की आपको exam में दोनों ही चीजें मिस नहीं करनी है, आपको ये भी बताना है कि कौन सी tax regime है और आपको ये भी बताना है कि कौन सा assessment है, ये रहे क्या ये बात सबको समझा गई है परफेक्ट, वेरी गुड, चले आगे इस बच्चे हैं जो अभी mobile चेक कर रहे है कोई तो होगा, ऐसा तो होई नहीं सकता कोई तो होगा जो अभी mobile चेक कर रहे है कि सर अभी तो बहुत इस लोग क्लास चल रही है मैं अपना mobile चेक कर लेता हूँ मेरी girlfriend का message आया, सर नाराज हो जाएगी कोई है ऐसा, नहीं है ना चलो, very good, आगे चलते हैं, सबसे पहले हम क्या करेंगे, परस्ट थ्री लाग, क्या करेंगे बच्चा 15,000 6 lakh to 9 lakh 10 тест, 30,000 9 lakh to 12 lakh, 15% 45,000 12 lakh to 15 lakh 20 सिक्स्टी थाउजन है बालेंस तू लाग तू करोड़ थर्टी फाइफ लाग अधरे थर्टी पॉस्टंट 70 लाग 50 थाउजन कितना है 70 लाग 50 थाउजन टोटल कितना हो गया बच्छा 72 लाग ठीक है ठीक है जी आगे क्या करेंगे अब सर इसमें सर्चार्ज आड करेंगे एड सर्चार्ज 25 और बेसिक इंकम बच गई तू है बच गई मुझे सची सची बताओ हीना की तरह किसने ये सोचा कि सर्चार्ज लगेगा इंकम के उपर कौन-कौन है यहाँ पर जिसने ये सोचा कि सर्चार्ज लगेगा इंकम के उपर मेरे पास दो अप्शन है सर्चास लगेगा धाई करोड का धाई करोड पर सर्चास लगेगा या फिर बहतर लाग के उपर सर्चास लगेगा अप्शन नमबर A अप्शन नमबर B कौन सा अप्शन सही है अप्शन नमबर A या अप्शन नमबर B option number A option number B कौन सा सही है सर्चास किसके उपर लगेगा सबी पे देख ही ना बात को समझ अगर income के उपर सर्चास लगा दिया तो तू कमाना ही छोड़ देगी income के उपर सर्चास बहुत महंगा पड़ेगा बात को समझ तू लगबग 30% tax तेरा लग रहा है करेक्ट है अगर उपर से और तू 25% सर्चास लगा देगी तो कितना परसंट tax हो गया 55 और 55 का मतलब जितना कमा रहे हो उसमें से आदे से ज़्यादा तो कोन ले गया गवर्मेंट तो कमा क्यों रही है सर्य तो वो वाली बात हो गई जैसे अंग्रेजों के टाइम पे लगान होता था न किसान जितना कमाता था उससे आदे से ज़्यादा कोन ले जाता अंग्रेज लगता है कि तुझे इतना income tax जाएज है अरे तू तो पांच करोड से उपर अगर income होती ही न तो कितना पसें सर्चार लगता है पांच करोड से ज़्यादा होगी तो फिर 25% लगे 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 तो 30 प्लस 37 कितना हो गया 67% तो कमा क्यों रही हो फिर यस और नो अगर कोई आपका 70% tax ले जाए तो कमा क्यों रही हो फिर समझे की नहीं कहने का मतलब exam में भाई लोगों ये गलती मत करना tax जो है वो income के उपर नहीं मतलब जो सर्चार्ज है वो income के उपर नहीं किसके उपर लगता है basic tax plan basic क्यों बोल रही है तूँ किसने पढ़ाया तुझे basic tax special tax क्या होता है tax के उपर लगता है क्या किसके उपर लगता है बच्चा tax के उपर basic tax जैसा कोई amount नहीं होता ठीक ही न चल तो बता मुझे सर्चार्ज ओन किस पर सर्चार्ज लगेगा 72 लाक 25 बता दू 18 लाक 18 लाक का आ गया सर्चार्ज अब टोटल कितना हो गया 90 लाक 90 लाक अब इसमें क्या एड होता है बच्चा HEC exam में पूरा लिखना health and education says at the rate 4% कितना आ गया 3 लाक 60 थाउज़न टोटल कितना हो गया 93 लाक 60 थाउज़न किसी को कोई गलती लग रही है तो बता दो अगर गलती नहीं लग रही है तो यह बता दो कि समझ आया ना Yes, Sir किसे को कोई गलती लग रही है तो बता दो otherwise जो समझ आया वो बता दो कि हां से समझ आ गया Sir यह है आपका search ठीक है मैं केवल एक example करा रहा हूँ क्योंकि fast track batch है regular batch में तो हम एक दिन सर्चार्ज ही करेंगे ठीक है क्योंकि fast track batch है तो definitely we have to be very fast तो मैंने आपको एक concept कराया सिया कह रही है कि सोम्या कह रही है कि Sir आप marginal relief तो भूली गए अच्छा सर्चार्ज समझ नहीं आया real me एक बार unmute करना आपने income tax पहले पढ़ा है यह पहली बार पढ़ रहे हो Real me आपने पहले income tax कभी पढ़ा है या पहली बार पढ़ रहे हो एक बार मुझे यह बताएगा कि आप पहली बार पढ़ रहे हो या पहले भी आपने पढ़ा है सबी chapter revise करेंगे definitely, पहले पढ़ा है और तुझे health and education says समझ नहीं आया क्या समझ नहीं आया, ये बता न बच्चा जितना भी tax होता है na, including surcharge उसके उपर 4% लगता है health and education says ठीक है ओके, real me, जितना भी tax निकलता है न आपका, उसके उपर 4% लगता है health and education says ठीक है तो आपका 90 लग का tax आया तो उसका 4% कितना होता है 3,60,000, ओके ओके, perfect अरे, very good, समझ गया है तो बहुत समझदार है, चलो, आप को न आएगा hand raise करना एक बार hand raise करना आप को न आ रहे एक question था एक question था तो पूछो न पूछो न तो वो तो अभी capital gain chapter में पढ़ेंगे न वो तो अभी मैंने कुछ बताया ही नहीं है जो special income के आप बात कर रहे हो न capital gain वाली वो capital gain income में पढ़ेंगे जो 25-27% वापिस ले लिया ठीक है perfect सिया आ जाईए फिर सोरव के बाते करेंगे सिया कम येस डेली होगी डेली डेली वाट्सअप पे connected रहो हाँ जी सिया come on come on unmute करो येस सर हेलो हाँ जी आवाज तेज करो अपनी सिया हेलो सर येस ओ तेज हेलो येस अरे perfect है बहुत अच्छी बात है सिया चले आगे येस सर चले एक काम कर सिया total income मैं बता रहा हूँ और बाकी सब लोग भी बताएंगे और आप भी बताऊगे कि tax कितना आएगा including search 5 करोड 20 लेक 5 करोड 20 लेक under old tax regime and new tax regime बताओ answer चलो और ये जो answer है वो calculator पे मत करना लिखके करना ठीक है एक rough notebook में लिखके करना अगर कोई बच्चा यहाँ पे ऐसा है जो केवल laptop लेके बैठा है notebook उसके पास नहीं है तो अभी निकल जाओ बाहर ठीक है क्योंकि आप उस 90% में से हो जो fail होने वाले हैं तो अभी बाहर निकल जाओ time waste क्यों कर रहे हो movie देखो जागे इस रियल में उतना enough है पूजा कह रहे हैं सर एक बात table दिखा दो ना पूजा आपके पास कोई notes नहीं है बिना notes के बैठे हो मत करो ना बच्चा ऐसा मैंने मेरे उसके उपर सर नोट हैं तो notes से देख लो ना बच्चा बागी class को क्यों disturb कर रहे हूं मैंने मेरे mobile application पे जहां से आपने एक course enroll किया है website के उपर जहां से आपने एक course enroll किया है वहाँ पे भी updated notes refer करने के लिए डाल दिये हैं कुछ तीन chapters के galaxy आपको वीडियो देखनी चीए यूट्यूब पे अभी इन questions का answer मैं नहीं करूँगा you have to watch the video on the YouTube मेरे YouTube चैनल पे जाओ एक वीडियो है जिसका नाम है live free batches of direct taxation वो वीडियो आप पूरी देख लो उसमें मैंने सब कुछ बताया हुआ है मैं इतने questions entertain अभी नहीं करूँगा perfect यह बाकी बच्चों को डिश्चाब होगा ना इसलिए अरे अभी तक answer नहीं आए आपके इतने नालाइक बच्चों आप सिया का answer आ गया है सिया old या new लिखके बताओ old या new ओके new का answer में पास आ गया है अंकुर तेरा answer कुछ ज़्यादा ही कम नहीं आया अंकुर का answer कुछ ज़्यादा ही कम नहीं आया अंकुर एक बार revisit कर भाई तेरा answer दीपक ने दोनो answer दे दिये हैं सब के answer अलग अलग आ रहे हैं अरे वाह मजाएगा सब के आंसर अलग लगें सब के आंसर अलग लगें अरे वाह प्रे ओल्ड का आंसर मेरे पास ठीक आने लगा है ओल्ड का आंसर मेरे पास ठीक आने लगा है ओल्ड का आंसर मेरे पास ठीक आ गया है old का answer मैं लिक देता हूँ यहाँ पर new का answer और आजाए तो मज़ा ही आजाए new का answer after hse new का answer after hse after hse after hse hse add करने के बाद ठीक है में पास बहुत सारे new के answer यह आ रहे है मुझे नहीं पता कि सही है कि गलत है बच्च मैं लिख देता हूँ 1 करोड 98,90,000 1 करोड 98,90,000 ठीक है जी चलो जिसके यह answer नहीं आए है सिया एक बार unmute करना आपका old का answer match हो रहा है यह सर ओल का तो match हो रहा है न्यू का न्यू का से match नहीं हो रहा है चलो calculator पर करें सिया यह सर सिया income कितनी है 5 करोड 20 लाग तो 5 करोड 20 लाग में 15 लाग हटा दू यह सर 15 लाग क्यों हटा रहा हूँ पर है यह वो इसमें वो other tax लगे हैं 15 लाग के उपर तो हमें पताईए सर लगेगा 15 लाग मैंने हटा दिया बचे हुए पर क्या करूं 30% इसमें प्लस क्या करूं प्लस करेंगे 15 लाग 15 लाग है तो नालाइक है प्लस करने के बाद मेरा आ रहा है एक करोड तरिपन अजार इसमें सर्चाज एड करना है या रहने दू एड करना है कितने परसंट 25% अचा ठीक है प्लस 25 परसंट कर दिया तो मेरा आंसर आ रहा है 1 करोड 91 लाग 25,000 सही है इसमें करना पड़ेगा एड 4% 4% तो मेरा आंसर आ रहा है 1 करोड 98 लाग 90,000 सब का अंसर मैच हो रहा है या तर अच्छा अभी कोई भी एक ऐसा बच्चा जिसका अंसर दोनों मैच नहीं हो रहे या एक मैच नहीं हो रहा समझ नहीं आया वो unmute करो बिना शर्माए क्योंकि अगर अभी शर्मा गई तो आपका अटेंब लग गया सोचो अभी का शर्माना वर्सिस 6 महीने गए अगर अभी भी आप शर्मा गए तो भाईया मैच अटेंब में मिलेंगे तो अगर कोई ऐसा है जो अभी शर्माना चाहता है कोई बात नहीं अगर बेशर्म होना चाहते हो तो अन्म्यूट करो अगर का नाम के आपका बीम नहीं कि अच्छा ओके हो चोटा वीम ठीक है चलो बीम और और का करें आप चल करते हैं ओल्ड का करते हैं ओल्ड का करते हैं ओल्ड का करते हैं कितनी इंकम में दो तीन पांच करोड बीस लाग अच्छा चल बीम सबसे पहले कैलकुलेटर उठाएं यह सब बीम कैलकुलेटर उठाने के बाद में पांच करोड बीस लाग कर ये स्थ्याइब ऑइनस कितना करेगा 15 लग्स हां 15 लैक्स चोटा भीम चोटा भीम बोलो ना सर्फ 15 लग क्यों करेगा ओल्ड में तो ओल्ड में निकाल रहा है ना तो ओल्ड में कितना माइनस करेगा तूं दस लाग माइनस करेगा ना बच्चा क्योंकि दस लाग के ऊपर फिक्स है कि एक बारा पांस होई आएगा उसके उपर तो तीज पसंद लगेगा न बच्चा सब्सक्राइब करेगा तो तो कितना बच्चा पांच करोर दस लाग का कितना परसेंट थर्टी परसेंट में कितना एड़ कर देगा वन लेक्ट वेल सॉदंट इसमें कितना प्लस कर देगा इसमें कितना प्रसेंट करेगा तो देखो मेरा आंसर यह आ रहे है तेरा भी यह आ रहेगा यह सर्ट अगया यह सर्ट थैंक्यू सर्ट मॉस्ट वेलकम अच्छा वीम एक चीज़ सीखने को मिलती है क्या कि माइंड को फ्रेश रखना जब भी आप टेक्स लाइब लेकी नि होगेगी माइंड को पूल रखना एक्जाम में अब हम प्रफेक्ट है चलो अब हम प्लीज एक्स्प्लेइन न्यू रिजीम सुम्या अन्म्यूट करना है सुम्या अन्म्यूट करना फटा-फट यह सर्व में इंकम कितनी है कि 5-20 लाक्स कितना माइनस कर दूं मैं ताकि वो फिक्स हो जाए कितना फिफ्टी लाक्स कितना बचा कि पंद्रा लाग माइनस करने के बाद कितनी इंकम बची है कि प्रिफ्टी लाक्स कुटिक है कि इसका कितना बस है कि इसका कितना टैक्स आया कि वन लाक्स करने के बाद कितना टैक्स आया अभी तक सर्चाज कितना एड होगा 37,000 37 परसें अरे सोम्या न्यू टैक्स रिजीम में कितना सर्चाज है 25 परसें तो 37 क्यों एड कर रही है प्लस 25 परसेंट प्लस 4 परसेंट आंसर आ जाएगा ओके यह सर्चाज अब जो में टोपिक उसके उपर चलते हैं सोम्या आपी अन्म्यूट रहू सोम्या में टोपिक क्यों पर चलते हैं ठीक है जिसकी इंकम है 50 लाग कितनी इंकम है बच्चा है और एक मिस्टर वाई है जिनकी इंकम है 50 लाग 50 जार कितनी है दोनो ने निवो टैक्स रिजीम ली कौंछी मुझे फाइनल टैक्स बताना कितना औरहे है सब लोग बताएंगे फाइनल टैक्स बताना कितना हरे है सब कुछ मिला के everything after everything कितना dex आ रहे अज़िए नहीं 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 chat box chat box chat box Mr. X का कितना आ रहे और Mr. Y का कितना रहे जितने भी बच्चे केवल एक answer टाइप कर रहे हैं मैं बगवान थोड़ना हूँ जो मुझे पता चलेगा कि आप X का बता रहे हो कि Y का I'm not a god मुझे तो पता भी नहीं answer कितना आएगा तो please X और Y specify करो कि आप X का बता रहे हो कि Y का X का मेरे पास answer आ गया है Mohit please reply to me Bhim please reply to me Don't reply on public X का answer आ गया है मेरे पास एक करोड नहीं सोरी 12,48,000 X का answer आ रहे है 12,48,000 और Y का answer आ रहे है 13,00,000 Y का answer मैच नहीं कर रहा लोगों का Y का answer क्या आ रहे है एक बार वापिस बताना सब लोग Y का answer मैच नहीं कर रहा आपका New text regime Y का answer Y का answer मैच नहीं कर रहा यहीं आ रहे है मानव Y का answer आ रहे है 13,00,000 अरे याँ सब का यह अलग अलग आ रहे है अरे बापरे डूब मरो चलो सब लोग वापिस से लंबी सांस लो लंबी सांस लेके Y का answer वापिस निकालेंगे Y का answer वापिस निकालेंगे New है New New text regime है Board के अच्छे से पड़ो Y का answer वापिस निकालेंगे अब मेरे पास answer आने लगे है 13,89,960 13,89,960 यह मेरे पास सबसे ज़्यादा answer आ रहे है तो मैं सोच रहूं कि यही सही होगा 13, 89, 9, 60 13, 89, 9, 60 मेरे पास जादतर बच्चों का यही आंसर आ रहा है 13, 89, 9, 60 ओके, पर्फेक्ट है हाँ जी, सोम्या, आपकी भी आगे अभी सोम्या से बात कर रहे थे ना बन नई चलो, कोई भी एक बच्चा अन्म्यूट करो फटाफट एक बच्चा अन्म्यूट करो फटाफट Yes, Sir उन है, नाम Sir, जिग्यासा जिग्यासा, ओके, जिग्यासा दोनों आंसर सही है मैच कर रहे है? हाँ जी, सर अच्छा जिसके नहीं कर रहे जिग्यासा उसको क्या वोले हैं अपन ना लाए गए अगर यह आंसर भी मैच नहीं कर रहे तो पानी में डूप मरो चीक है बहुत ही सिंपल है यह इसलिए अच्छा एक्चॉल में मत डूप के मरना है ना प्लीज मलब मर जाओ लेकिन देख लो आपकी मर जी है ना चलो अब मुझे बात बताया जी ग्यासा है जी ग्यासा है जी अजी एसी कोई फ्रेंड का नाम जिससे तू जलती है कि मर जाए तो अच्छा है जैसी का उके जैसी का मर जाए तो यह अच्य है जैसी का इंडिया का नामी नहीं लग रहे चलो कोई नहीं आपकी मर्जी है तो यह तो है जैसी का और ये है अच्छा ये अब मिस्टर नहीं हो सकते है ना मिस हो सकती है कोई बात नहीं चेंज कर देते हैं अपने घर की बात है अब ये पैनी नहीं चल रहा रुको एक मिनट देखो कितना मज़ा आएगा जी क्या सा आपको जलाएंगे अभी आपको ऐसे बिल्कुल जल खुगडी बना देंगे हम चालो जी चालो चलो पैन चल जाओ विया वापिस से फटाफ़ट सब्सक्राइब लेकिन जलाना तुझे है ना कि जैसी का तो हमारे पास है नहीं चल नहीं चल रहा है बीबी किया हो गया इसको चल गया चल गया ठीक है मिस जैसीका और मिस जिग्यासा अब देखना जब बचचे ध्यान देना सब लोग ध्यान देना जैसीका कितना कमा रही है पूरे साल का पचास लाग कितना टेक्स दे रही है 12,48,000 तू कितना कमा रही है 50,50,000 कितना ज्यादा कमा रही है 50,000 50,000 रुपे ज्यादा कमा रही है टेक्स कितना दे रही है गॉवंमेंट को 3,89,960 कितना ज्यादा दे रही है 1,41,960 किस-किस बच्चे को समझ आ गया किस-किस बच्चे को समझ आ गया कि यह तो नाइन साफी है जिग्यासा क्या नाइन साफी है सर मेरी इंकम 50,000,000 ज्यादा है लेकिन मेरा टैक्स जो हो approximately 1,40,000 ज्यादा है इंकम कितनी ज्यादा है 50,000 मतलब 50,000 इंकम ज्यादा कमाने की वज़ए से आपको गउवंमेंट को टैक्स कितना ज्यादा देना पड़ा 141,960 तो बता जैसी का तुझे क्या बोलेगी है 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 इससे अच्छी तो मैं ही हूँ कम से कम मैं कम कमा रही हूँ लेकिन टेक्स तो बच रहे है तो तो 50,000 रुपए ज़्यादा कमा के 50,000 रुपए टेक्स दे रही है यस और नो इसको दूसरे तरीके से ऐसे समझो कि जैसी का आपने घर पे कितने लेके जाएगी बताना जैसी का की पॉकिट में कितने रुपए आएंगे आफ्टर टेक्स जैसी का की पॉकिट में कितने रुपए बचेंगे आफ्टर टेक्स 37,52,000 37,52,000 और आपके pocket में कितने बचेंगे? मेरे में बचेंगे 36,60,040 बता, ज्यादा कौन कमा रहा था? मैं और पैसा किसके पास कम बचा? मेरे पास है न ना नाइनसाफी? बहुत ज्यादा जी ग्यासा आप मुझे बता ये नाइनसाफी हुई क्यों? वाइ? क्योंकि जो मेरी वाली इंकम थे उस पर सर्चार्ज लग गया और 50,00,00 पर सर्चार्ज न लगता यानि कि सर्चार्ज लगने की वज़े से आपको प्रोब्लम हो गई, करेक्ट है? हाँ जी अब एक और बात ज्यासा नोटिस करना कि सर्चार्ज का नियम है कि वो डिफ्रेंस पर नहीं लगता, पूरे पर लगता है हाँ जी तु नोटिस किया इस बात को? हाँ बहुत बड़ी बात बोल रहा हूँ मैं देख, जी जी गयासा जो नोर्मल स्लैब होती है, वो डिफ्रेंस पर लगती है अगर 3,00,00 कमाया तो कुछ नहीं अगले 3,00,00 के उपर 5%, अगले 3,00,00,00,50,00,00,00,00,00,00, सर्चार्ज का नियम है कि ये अगर 50,00,00,00,00 से इंकम ज्यादा हो जाए तो पूरी टेक्स पे पूरे टेक्स पे लगता है हाँ जी इसकी वज़े से ये प्रोब्लम आई समझते हो ना बात को अगर जिग्यासा केवल 50,000 रुपर टेक्स के उपर लगता तो प्रोब्लम नहीं आती लेकिन तेरी पूरे जितना भी टेक्स आया उस पूरे टेक्स के उपर 10% का क्या लग गया सर्चार्च अब क्योंकि पूरे टेक्स के उपर सर्चार्च लग गया इसलिए ये प्रोब्लम आ गई इस प्रोब्लम को सोल्व करना क्या कहलाता है मार्जिनल रिलीफ क्या कहलाता है बच्चा इस प्रोब्लम को सॉल्व करना marginal relief marginal relief का concept क्या होता है देखो अगर आपकी total income 50,000,000 है तो सबसे पहले जीक्या सा क्या करेंगे हम normal tax निकालेंगे step number one में क्या करेंगे बच्चा normal tax निकालेंगे tax on tax plus surcharge on 50,50,000 निकालो tax plus surcharge on 50,50,000,000 जैसे normal निकालते हैं without any thought कुछ भी भी ना सोचे आपनने किस में निकाला था उपर पर old में था old में निकालो new में निकालो normal tax plus surcharge क्या बढ़ बोला है मैंने जी क्या सा tax plus surcharge tax plus surcharge on 50,50,000 निकालो chat box में answer आना चीए tax plus surcharge बोल रहा हूँ मैं health and education सहसे नहीं के वर tax plus surcharge 13,36,500 यही आया क्या आपका भी हाँ जी सर पक्का आया था या ऐसे जूट बोल रहे हो नहीं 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 यहीं यह आया गा। अब क्या करेंगे जि क्या सहर अब आप सोचोगे की कास में जैसिका ऐती क्या सोचोगे कास में जैसिका होती तो जैसिका होती तो tax plus surcharge on 50 लाक बताओ अपने सर्चास क्यों लिखा अरे लिख दिया मैंने अगर नहीं है तो जीरो मान दो कि निकालो कि आप में जैसी का होती अरे यार मेरा अगर 50 लाग रुपए कमाती कास यार मैं 50 लाग रुपए कमाती यार कितना रहा है 12 लाग रहा है एक्जैक्ली अगर आप जैसी को टेक्स कितना लगता कि वारा लाग अरे एचसी एड नहीं करना है नहीं तो एचसी एड करना है और सैस तो लगता है तो कैसे आया बारा लाग 35 लाग के ऊपर 30 परसेंट प्लस 50 लाग 12 लाग आ गया ना जी सर देख समझ नहीं न बात को भई मैंने लिखा जरूर एचसी सलचाज है लेकिन 50 के उपर लगता है इसको है ना कास तू जैसी का होती तो कितना टेक्स बनता बारा लाग फिर क्या सोचेगी फिर क्या सोचेगी डिफ्रेंस इन टेक्स कितना है जी क्लाग 3500 मतलब ऐसे ही होता है जी गया जैसा अबन सोच애र है तो लिख रहे हैं का यह सब इसकी से पहले हैं कि आपने क्या लिखा कि मेरा टेक्स कितना फिर आपने क्या तयक मेरी कितनी ज्यादा Advisory कि दें प alternatives अब क्या सोचोगे कि कास कास मुझे MR मिल जाए क्या मिल जाए MR कितना मिलेगा अधि 6,005 विए अब मुझे बता यह जो MR है यह कौन से टेक्स से मिलेगा यह मेरे वाले से मिलेगा 13,666 तो टेक्स after MR कितना हो गया टेक्स after MR कितना हो गया बारा लाग पचास जार यही आ रहे गया प्लस क्या कर देंगे बच्चा है परफेक्ट अब एक और बात बता हूं बच्चा इसको सोचने का दूसरा तरीका जी गया सा तू बता पाएगी या मैं बता हूं सर जैसिका का कितना टेक्स था बारा लाग और तुने एडिशनल इंकम कितनी कमाई थी जैसी का से जादा पचास जार तो तेरा टेक्स कितना बन रहे है बारा लाग पचास हजार जो उसको डिफ्रेंस ओफ इंकम को ही प्लस कर दिया जो कम वाला टैस्ट मेंट उसमें जो पास वाली स्लैब थी उसमें केवल इंकम एड हो गई जी डिफ्रेंशियल इंकम एड हो गई भई जो जैसी का कमा रही थी पचास लाग के उपर जो टेक्स दे रही थी उस टेक्स में क्या एड हो गया डिफ्रेंशियल इंकम एड हो गई हाँ लेकिन एक चीज़ का जहां रखना एक्चेसी अलग लगता है तो थ एक बच्चे का डाउट आया कि सर आपने भोला ता इनकम से जदा टैक्स नहीं ओसकता संप यह सबको step समझ आए कोई ऐसा है जिसको step समझ नहीं है पूछो यह जो आपने लास्ट में बताया कि जो जैसिका का इंकम हटा दी और बचा हुआ दे दिया तो मतलब इंकम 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 ही तो एड़ की है हाँ पूछो सर मतलब इंकम में कितना डिफ्रेंस हो कि हम मार्जिनल रिलीव का लगाएं अरे बच्चा कितनी स्लैब आपके पास प्रेक्टिकली कितनी स्लैब है चार स्लैब चार स्लैब में सलचाज कितनी बार आता है चार चार बार हर स्लैब में चार बार सलचाज आता है 50 लाग पर आता है 2 करोड रुपे 5 करोड रुपे 14 लिमिट मैं बता सकता हूँ याद करोगे नई नई तो सर एक्जाम में क्या करें एक्जाम में अगर आपको लगे कि पास है 5 करोड ते 5 करोड आट लाग 2 करोड 2 लाग तो MR निकाल के देख लेना रफ में लिमिट याद नहीं करने है बताने को मैं बता सकता हूँ अभी निकाल के बता दूँ कि इतना रुपय होगा तो MR लगेगा अदरवाइस नहीं लगेगा लेकिन उसका फाइदा क्या है लिमिट याद करने लग गए हमसे ये तो याद होनी रहा कि 4 लैब कौन-कौन सी है इसमें भी बच्छे बोलते हैं पहले 5.5 जीरो कोई बोलते है 3.5 पर 5 पॉपयर पहले 3.5 पॉपयर ये तो याद होनी रही आपसे आप 16 लिमिट याद करोगे हो ही नहीं सकती Yes or No? टीक है सर तो सर एक्जाम में क्या गरना है 50 लाख के बिल्कुल पास हो तो एमार निकाल के देख लेना रफ में ठीक है सर अब चलो और प्रैक्टिस करते हैं एक बार टोटल इंकम है दो करोड़ दो लाख कितनी है दो करोड़ दो लाख चलो कोन आएगा कोन आएगा फटा-फटा आजा मानव मानव सबसे पहले अगर तेरी इंकम दो करोड दो लाख है तो तुझे किससे मत रही है जलन किससे और रही है बहुत सारे बच्चों को ये समझ ही नहीं आता कि दो करोड क्यों लिया हमने क्योंकि जो दो करोड वाला है उसको सर्चार्ज कम रेट पे देना पड़ रहे है और जो दो करोड दो लाक वाला है उसको सर्चार्ज ज्यादा देना पड़ रहे है ज्यादा रेट पे देना पड चार्ज निकाल दे दो करोड़ दो लाग के उपर टेक्स प्लस सर्चार्ज निकालेंगे ऐसा मानौ भाया का कहना है ठीक है कि सर उसका 10 रुपए हो गया अच्छा मानव के दो गए चोकलेट मानव सर एक ही है शायद अवीं द li saja हो सकता है आपके end में जाते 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 हो सकता है за चलो दो करोड दो लाट पर टेक्स बता है भीम आपका टेक्स गलत है बच्चा बहुत ज़्यादा गलत है सबका ही अलग-अलग आंसर आया है क्या बात है ओल्टेक्स रिजीम है मेरे पास पांच आंसर आया है वो पांचों अलग-अलग सब डूब मरो चैट बोक्स यहाँ पर अभी 65 students connected है केवल आप नहीं हो chat box after search as क्या rate, क्या text आएगा मेरे पास दो आंसर मैच हो रहे है दो आंसर में पास मैच हो रहे है तीन आंसर मैच हो गए चार आंसर मैच हो गए तो अगर चार आंसर मैच हो गए तो मतलब यह यह आंसर सही है which is 73 अब बोल सकते हो मानव 73 4625 यह आंसर में पास मैच हो रहे है तो यह जी आंसर सही होगा जिसका यह आंसर नहीं आया पहले तो वो unmute करो और अगर वो राजस्तान से नहीं है तो पानी में डूब मरो अगर राजस्तान से है तो देख लो पानी अरेंज कर लो 73 4625 सबका अंसर यह आ रहे है अगर यह नहीं आ रहे है तो सच में शर्मंदी की बात है शर्मंदी की सर ऐसे मत बोलो सर पहली बार बढ़ रहे हैं ऐसे थो ना बोलते हैं सर आप तो डी मोटिवेट कर देते हो अच्छा मेरी बातों को दिल से नहीं लेना है ना दिमाग पे लेना चलो आगे चले मानव चलो अच्छा तुझे चिड किस से मच रही है दो करोड वाले से सर तुब निकाल दे उसका निकाल दे उसका भी yes एकस प्लस सरचाज उन तुँ करोड जी क्यासा कह रहे हैं कि जो राजस्तान के लिए तो यह स्टैप लिख रहे हैं हमste एन्टेलीजेंट नहीं है कि हम इंटेलीजेंट नहीं कि हमने स्टैप नमर वन्ञ चल रहा है तो हमने क्या किया स्टैप नूबर वन में टॉटल जो हमारी rugged इंकम थी उसके उपर टेंक्राइब निकला फिर हमने इसके उन्ग अटे 375 ठीक है 66 84 375 66 अच्छा जिसका आंसर बिल्कुल भी मैच नहीं कर रहा है भाईया कुछ सीरियस प्रोब्लम है सीरियस प्रोब्लम है 66 आगे 84 375 6 अरे यार पैंड नहीं चल रहा 66 84 375 अब मुझे बात बदा तु कमा कितना ज्यादा टेक्स दे रहे रहे तर अब कितना ज्यादा टेक्स दे कितनी कमा रहे है दो लाग तो मानव तेरे को कितना कितने रुपए का बुरा लग रहे है तो लाग कमा ने कितना लग रहे है कि यार मैं चार लाग 56 250 रुपए टेक्स से ज्यादा दे रहा हूं तो सर यह क्या मिल जाएगा आपको लेकिन मार्जिनल रिफ कौन से टेक्स मिलेगी तेरे खुद के से या फिर दो करोर वाले से सब्सक्राइब तो टेक्स आफ्टर एमार गिता हो गया टेक्स आफ्टर एमार मैं तो डाइरेक्टली बता दूँ मैं बताओं तू क्या क्या गया 68 84 375 कैसे निकाला आपने वो आपने एड किया होगा जो जैसे का वाले में था पिछले में मैंने क्या किया जो 66 84 375 उसमें दो लाग एड कर दिया मैं कोई यह ट्रिक सीखने है मैं बहुत भूल रहा हूं यह बूलना क्या है तू सीख ही मतना वैसे भी एक्जाम में तो लिखनी नहीं है यह ट्रिक टेक्स आफ्टर एमर कितना हो गया 68 84 375 375 सर्थ जादू देख रहे हैं क्या जादू है कि जो दो करोर के उपर टेक्स आया था उसमें दो लाग हैड कर दो सेम आ रहे हैं यह सर्थ सर्थ ट्रिक याद करने की जड़रत नहीं है क्योंकि एक्जाम में तो यही करके आना है आपको डाइरेक्टली नहीं कर सकते हैं जी सर्थ आप इसमें क्या करेंगे माना ओ इसमें वह हेल्थ एजुकेशन से एड़ कर देंगे बस आंसर आ जाएगा कितना सिंपल है स्टब इसमें से वा कितना सिंपल है जहता सैंजी सर्थ बकाओ बच्चे इसमें स्कंफ्यूज होते हैं आता ही नीए सर यह मार ही आता में तो त्हुन록 सब क्लियर हो गया ना मैंने एक्जाम्पल भी दिया है आपकी खुलिए बुक में 98,560,000 का ठीक है कि कि पुर्वा के रहे हैं से new scheme का हो दे दो चलो या ले लो और पांच मिनट फिर break पांच मिनट हो रहे हैं फिर break Mr. X है जो की 65 years है जो की resident है जिनकी total income जो है वो है पांच करोड दो लाख और ये new tax regime ले रहे हैं आंसर बताओ MR बताओ MR इनकी income में 5 करोड दो लाख MR बताओ सब्सक्राइब बताने क्या अश्चिक MR बताने मार्जनलिक की बताने हैं हां केवल मार्जनलिक ले तर तो पांच करोड दो लाख सटेक भी मार्जनलिक नहीं होगा जिए नाम के आपका घुत कौन कम फंकंत तो पांच रुपे की चोकलेट आपके नाम से और जिग्या सा आपका अँजे थोड़ा वर्नांच पांस रुपे की चोकलेट आपके बहաूति अभी मत लिखना अंकुर पूरी क्लास को तेज बोलके बता कि एम आर क्यों नहीं होगा तो सर पांच करोड या पांच करोड दो लाग दोनों में 25 परसंट लग रहा है तो एम आर तो नहीं लेंगा कौन नालायक है जिनोंने आंसर निकालना स्टार्ट कर दिया था कि सर पांच करोड दो लाग के उपर टेक्स निकालेंगे फिर पांच करोड के उपर टेक्स निकालेंगे और फिर दोनों का difference करेंगे फिर income का difference करेंगे फिर सर को MR बताएंगे सर ये है ICI आपको फसाती है अब कोई बच्चा अगर इस case में MR निकालना start कर देगा तो paper तो छुटे गई किस-किस को समझ आया कि MR नहीं होगा किस-किस को समझ आया कि MR नहीं होगा और जिसको नहीं आया वो unmute करो MR क्यों नहीं होगा MR नहीं होगा MR तब होता है जब आप slab के पास हो slab के पास ही नहीं हो 2 करोड की slab और 5 करोड की slab कोई पास ही नहीं हो आप slab के yes or no तर दिमाग चला थोड़ा सा अब केवल एक word change कर रहा हूँ और आपका answer change हो जाएगा अब बताओ sir लेकिन बात तो ही थी new की अरे एक ही बात है बताओ ना बताओ answer अब दोनो मतलब MR भी बताना और कोमा करके text भी बताना ठीक है तो answer जब आपका आएगा तो single message में MR कोमा text आराम से करना आराम से आराम से आराम से करना झाल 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 जोती अन्म्यूट कर सकते हो? जोती अन्म्यूट कर सकते हो? जोती अन्म्यूट कर सकते हो? कुछ पूछ रहे हो? अच्छा चलो चैट बॉक्स में लिखके बताओ किस-किस का आंसर गलत है? किस-किस का आंसर इससे मैच नहीं कर रहा है? अच्छा मुझे नहीं पता गलत है कि सही है? I don't know. मैं चेक कर लूँ. मैं कर लेता हूँ चुरू को. 5 करोड माइनस 10 लाग इंटू 30 परसेंट प्लस एज क्या है? 65 तो यह होगा 1 करोड 10 लाग ठीक है? एक लाग 10 लाग प्लस 25 लाग प्लस 2 लाग प्लस 4 परसेंट. नहीं यह गलत है. आंसर आएगा यह. वापिस से देख लेते हैं. पांच करोड के उपर टैक्स निकाल रहा हूँ. पांच करोड माइनस 10 लाग इंटू 30 परसेंट प्लस एक 10 प्लस सर्चार लगेगा 25 परसेंट प्लस 2 लाग रुपे एडिसनल इंकम प्लस 4 परसेंट. एक करोड 94 लाग 61 लाग. सब लोग डूब मरो. सब लोग. या मैं गलत कर रहा हूँ. मैं तो गलत नहीं किया न? आयूश? केम आयूश? अन्म्यूट करना? यस सर्व. आयूश? कैसा लग रहा है सही आंसर करके? सही है अचा पहले गलत किया था या पहले बार में सही हुआ नहीं सही हुआ था चलो चलेगा लेट चलेगा देर आए सही आए पर्फेक्ट वेरी कुड आयूस बाकी सब बच्चों को क्या कहना चाहोगे सब क्या आंसर गलत आयूस कुछ तो बोलना चाहोगे मन से कुछ तो गदे हैं बेवकूफ हैं दिमागी नहीं है प्रैक्टिस ही नहीं करते ध्यान ही नहीं देते ध्यान कहां है गलत कामों में पड़े हुए हैं नशे करवालों इनसे ध्यान ही नहीं है पापा का पैसा खराब कर रहे हैं मम्मी का इज़ खराब कर रहे हैं टीचर का इजट खराब कर रहे हैं कुछ तो कुछ तो कहना चाहोगे सर आपने वह सब कुछ कह दिया जो आप कहना चाहते थे नालाइक क्या कह रहे हैं अच्छा आभी भी किसको समझ नहीं आया अरे गुं अगरवाल एट अन्म्यूट करो अच्छा आप अन्म्यूट कर सकते हो ना गुं जी ग्यासा अन्म्यूट करो अजी सर जी ग्यासा आपका आंसर सही क्यों है वेरिफाई सर क्योंकि पहले गलत था फिर वेन अभी दुबारा कालकुलेट करा तो अब सही है नहीं आपका आंसर तो एक्टीन वन करोड़ एक्टी सेवन लेग त्वेल थाउजन फाइफंड़ आ रहे ना वन करोड़ अहां जी तुम्हें मेरा आंसर नहीं है सर्व शिक्स्टी फाइव एर्ज ओल्ड रेजिडेंट है तो फिर उस पे तो वह दूसरा वाला स्लाब लगना चाहिए ना ठीक है कौन सा वह दूसरे वाला वो तीन लाग पे निल दो लाग पे पाच परसेंट पाच लाग पे बीस परसेंट और अबफ टेन लाग पे तीस परसेंट वह दूसरे पाच करोड़ दो लाग वाले का अमिसर को इक मिनिट सर गधा हूँ उजिग्या सा अपने ही मरजी में सही आंसर निकाल के बैठी है कि सर मेरा तो आंसर निकल बाकिषी बाकि सब लोग भी निकालो पाच करोड़ दो लाग के ऊपर कितना आ रहा है निकालो 5 करोड 2 लाग के उपर कितना आ रहे है पटाफर्ट से टाइप करो 5 करोड 2 लाग के उपर कितना आ रहे है 3 करोड सर exactly 3 करोड नहीं यार 3 करोड कहां से आएगा 5 करोड 2 लाग पे tax plus surcharge surcharge 37% 20371900 perfect है मानता हूँ इस बात को मैं डिनाई नहीं कर रहा बिलकुल भी सही है मैं लिख रहा हूँ इसको रुको एक मिनट tax on 5 करोड 2 लाग including surcharge 2 करोड 3 1,900 रुपे हाँ जी क्यासा बताओ tax on 5 करोड बताओ 1,85 1,85 1,85 1,85,12,500 ठीक है मैं डिनाई नहीं करूँगा इस बात को भी difference in tax 18,59,400 59,400 हाँ जी difference in income difference in income 2,00,000 2,00,000 MR 16,59,400 ठीक है अब बता दो मुझे tax after MR जी 1,87,12,500 plus health and education says ये रह गया ये क्यों रह गया समझ गया मैं आपकी क्या गलती थी यह वान करों 94 लाक 61 था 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 ठीक है इशीका आपका आणसर अभी भी अलग क्यों आ रहे है बच्चा इशीका अन्म्यूट करना येस सर्थ यह आंसर गलत क्यों आ रहे है रहे हैं चुक्षित से एक बार प्र फिर से रिचख कर रही है अपना आंसर कर लो एक बब और लtu Omar अपकी आपक का आंसर अलग क्यों आ रहे हैं अच्छा सूरी मानव तो पहले वाला ठीक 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 अभी भी किसी का आंसर नहीं आया तो पूछ सकते हैं अगर अभी भी किसी का आंसर नहीं आया तो प्लीज पूछ सकते हैं बिंदास पूछो और अगर आंसर आ गया है तो आप लोगों के लिए खुसकबरी है इच् दस मिनिट का ब्रेक है आप वोश्रूम जा सकते हैं पानी पी सकते हैं मैगी बना सकते हैं तर दो लाग नहीं आया मतलब दो लाग क्या नहीं आया अरे डिफ्रेंस इन इंकम कैसे आया यह नहीं समझाया जी सर अच्छा पहला टेक्स किस पर निकाला पहला टेक्स किस पर निकाला कितनी इंकम के उपर टेक्स निकाला पहला इस्टेप नमबर वन में मेरी फिरकी ले रहे गया इस हर आपको बीच में छोड़के मैं तो गया ब्रेक पे आप जानो आपका काम जाने अब ब्रेक पे चला गया मैं भी वही कह रहा था चलो ठीक है फिर अपन भी ब्रेक पे जाते हैं कोई कुछ नहीं बोलेगा ठीक है, चलो बेरियेंगे याँ जो पूझा करना चाता है पूझा कर लो मिलते हैं 10 मिनट के बाद जो ब्रेक ले रहा है ब्रेक ले लो आप भी और एक टी स्पीड पे देखना, जिसने अधरवाइस गय सर आपने ऐमार गलत लिखा है अच्छा ये ऐसी बात है क्या मैंने MR गलत लिखा है अच्छा ओके सर ओपर ओपर वहां पे जो टेक्स गलत ऐसा नहीं सर ऊपर MR लिखा है ना वान लाग 69 अच्छा ये गलत लिखा है ओके ओके समझ गया समझ गया ठीक है ठीक है ये कितना आएगा 1690 1694 ठीक है ओके मैं बच्छों का कोपी किया था ना खुद ने तो निकाला ही नहीं था मेने ठीक है तो आपने आज एक चीज़ सीखी कि एज भी मैटर करती है बस चलो खुआ जा खुआ ट Lawrence झाल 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 अगर किसी को बाते बाते करनी हैं तो आ जाओ हम तो आ गए जी किसी को आना है तो आ जाईए जो ब्रेक ले रहा है ब्रेक इंजोई कीजिए पानी की वोटन लीचे वूल गयम पूछो जैसे कभी कभी प्रोक्रेस्टिनेशन का प्रॉब्लम हो जाता है कि वर्यानी हो देखे जाते हैं तो यह पहले हो जाता था इंटर में नहीं वो Star देख इसका देख एक ही solution है इसका कोई one time solution नहीं है इस चीज़ का कि आप चाहो कि यार अभी मुझे पांच मिनट गाइड करे और मेरा ये problem solo हो जाए इसका एक ही solution है कि ज्यादा पढ़ाई करो अपने आपको time ही मद्दो ये सोचने का कि वो future के बारे में possibilities सोचने लग जाए मेरे जब भी मेरी life में जब भी ऐसा you know a downfall आया किसी भी चीज़ को लेकर relationship को लेकर दोस्तों को लेकर परहाई को लेकर जब भी कोई downfall आया मैंने और मेहनत की क्यों क्योंकि मुझे पता था कि अगर मैं सोचने लग गया तो इतना time free हो जाएगा कि मैं उसको सोचने सोचने में ही मेरी जिन्दगी खराब कर दूँगा तो जब भी मेरा ऐसा मानना है मुझे नहीं पता आपको आपके लिए advice काम करेगी कि नहीं मेरा ऐसा मानना है कि जब भी आपका माइंड सोचने लग जाए कि अरे यार मेरा तो ये नहीं हुआ अरे यार अभी ये कैसे करूँगा इतने दिन में ये कैसे होगा तो अपने माइंड को time ही मद्दो सोचने का पढ़ाई करना इस चार्ट कर दो चाहे रात के तीन बज़ रहे हूं रात के तीन बज़े भी अगर आपका माइंड बोलता है ना कि यार पता नहीं सुबह कित्ती बज़े उठूंगा क्या होगा तब की तभी बुक खोल के बैठ जाओ अपने आप ही नीद आ जाएगी और आपको ऐसा भी लगेगा कि चल ए वीडियो देख लो ठीक है लेक्शन नमबर बन देख लो सर मैंने एक्वेशन से सॉल्व किया सर वो राइट हो गया रहे वेरी गुड सिया सर लैप्टोप पे वोईस किसी आएगी मुझे नहीं पता मुझे क्या पता कैसे आएगी मैं कोई टेक्निकल बंदा दोना हूं ठी ठीक है जैने दो मिनट ओ रहे हैं आएम ओली लाइव स्टुडेंट है ठीक है तो आप कल जो यूट्यूब पे वीडियो डाल दी है मैंने तो यूट्यूब पे वीडियो से देख लो ठीक है माइक को उपन करके मुझे नहीं पता कैसे ओपन करोगे आप से जो पूछे हैं पूछना है वो क्या हां माइक ओपन करके पूछ लो अगर को डाउट है तो और शीवा आप है ना कल का वीडियो देख लो यूट्यूब पे अवेलेबल है उसमें मैंने यह सब बताया है हाजी चले आगे सवरव कह रहे हैं सर मैंने एक रुपे में आपका बैच लिया था जी एस्टी का आप जी एस्टी भी बहुत अच्छा पढ़ाते हो तो उसका भी लीजिए ना बैच एक रुपे में सवरव मेरी गल्फ्रेंड है उसके गिफ्ट कहां से खरीदूँगा मैं ना लाइक उसको अमूठी चाहिए अभी कहां से आएगी वह पागल करें एक रुपे में बैच इस्टी का मरवाएगा मुझे घर से बाद निकाल देंगे मुझे सर केंडी आ जाएगी ना लाइक चलो करें स्टार्ट दस मिनिट हो गए है इस्टार्ट करें करें स्टार्ट आगे चलें क्या बोलता है एक बार यस लिक्के बताओ जिन्दा है सब तो नहीं हो सकती आजी चले आगे फेरिगड चलो यस अचा वापिस में एक चीज रिमाइंड करा रहा हूँ आपको इन केस अभी तक आगर आपने बुक्स का एंडरोल नहीं किया है बुक्स का एंडरोल कर लीजिएगा फटा फट से ताकि वो आपके घर पे पहुँच जाए अभी आपको इन बुक्स का महत इंपोर्टेंस नहीं पता चल रहा होगा बड़ यह बुक इतनी इंपोर्टेंट है जब आप में चैप्टर्स में आओगे जैसे पीजी वीपी, कैपिटल गेन है ना तब आपको पता चलेगा कि इन बुक्स में कितना सम्मराइज तरीके से मैंने सब कुछ बताया है अगर अगर यही बुक यहाँ पर रेफर कर रहे हैं तो आपके लिए इजी भी हो जाएगा अगर अभी तक आपने बुक ओर्डर नहीं किये तो बुक ओर्डर कर देना जैसा कि मैंने लास लेक्चर में भी बताया था अगर आप बुक प्लस रिकोर्डिंग मोग टेस्ट टेस्ट स्रीज चाते हैं तो आप लाइव प्लस बैच को जोईन कर सकते हैं ताकि बुक आपको फ्री में मिल जाए ठीक है चलो चलो जी ओके चलते हैं आगे कों आएगा है अगा एक बच्चा जो अभी तक अन्म्यूट नहीं किया आजव है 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 करेक्ट कुन बोल रहे हैं सोरव तेज़ बोलना पड़ेगा है तो तेज़ अगर यह फोन यूज़ कर रहे हैं अभी भी धीरे वर चल जाएगी अगर इसी स्पीड से बोलेगा तो चल जाएगा ठीक है चल सोरव वहतेज हाजी सर आजी सर की सद्क ऑल सब्सक्राइब हम जो पढ़ने जा रहे हैं वह पढ़ने जा रहे हैं फ़र्म का ऐले पी का टेक्सेशन वहां हिंक प्रमलो इन कि dalej बूर पर ले का गवर्मन्नी क्या रख़ा कि किटना आग उनकी इंकम पच्छ एक उपर है तो अच्छ चा अच्छा मुझे बात बताँ अगर फॉं है उसकी इंकम 12% है, तो सर क्या, इनको भी MR मिलेगा? हाँ, जी सर मिलना तो चाहिए सब को मिलेगा, मैं क्या कह रहा हूँ सोरव? हाँ, जी सब को, क्या बोल रहा हूँ मैं? सब को सबको चाहे वो रेजिडेंट हो नोन रेजिडेंट हो इंडिविजुल हो एओपी हो आटिफिजुल इपसन हो कंपनी हो फर्म हो एलल्पी हो कुछ भी हो सबको मिलेगा यहांप लिख लो जिस बच्चे कोई डाउट रहता है हमेशा वो बच्च प्लीज लिख ले क्या लिखना है सर अमार का टोपिक आंगया गेरा, MR के टोपिक पे आओ, TP नमबर 4, TP नमबर 4 पे आओ, यहाँ पे लिखो, MR सब को मिलेगा, MR सब को मिलेगा, क्या मिलेगा बच्चा, सौरव, MR किसको मिलेगा, सब को, सब को मिलेगा, अच्छा, सौरव, अगर, एक ही सर्चार्ज है, तो क्या MR बनेगा, सर, एक ही सर्चार्ज है, बलब, zero income से लेके, और क्यूतने भी, 100 करोड है, सेम सर्चार्ज है, तो क्या MR बनेगा, सर, फिर नहीं बनेगा, नहीं बनेगा, MR के वल तब बनेगा, जब, slab हो, इतने से बाद में इतना तब क्या बनेगा अधिमार ठीक है वापिस आजा बता का टेक्स रिट बता थर्टी परसेंट थर्टी परसेंट फ्लेट अच्छा इसमें कोई भी वह नहीं है कि छोटी फर्म बड़ी फर्म सरचोर यहां सरच चार्ट की वज़े से थोड़ा सा डिफररेंश सामसेंट आओ इस्स ऐजेड फ़म है उस एक्स उइजेड फर्म की टोटल linkem है 25,000 टैंक्स प्लस सलचाज बता हौ टैंक्स सलचाह बता हौ टेक्स प्लस सलचार्ज बताओ फकरू दिन टेक्स प्लस सलचार्ज पूचाथा मैंने कितना टेक्स प्लस एक्टेसी क्या गिया 780,000 अगर इनकी टोटल इंकम है एक करोर 25 लाग अब बताओ टैक्स प्लस सर्चार्ज प्लस हसी एक करोर 25 लाग सर रेट बता दो एक बार रेट यह रहा रेट देख लो अच्छे से याद कर दो कितना रेट अबच्चा हाँ कितना रहे हैं को टीट्री लाग सिक्स्टी एट थाउजन सब का गया जिसका नहीं आया वो पूछ सकता है कैसे निकाला सर एक करोर 25 लाग पर क्या किया सोरव सर 30 परसेंट फिर फ्लैट सर फिर उसमें सर चार्ल एड किया 12 परसेंट फिर सर फिर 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 4 परसेंट परफेक्ट आंसर क्या गया एक करोड दो लाग अब बताओ एक करोड दो लाग चल मैं मेरी हेल्प कर सोरव मेरी है इस्टेप नंबर वन बता प्लस सर्चार्ज नहीं नहीं स्टेप नंबर वन पूछ रहा हूं मैं टेक्स प्लस सर्चार्ज और नहीं तो तो टेक्स प्लस सर्चार्ज और एक करोड दो लाग कितना आएगा सिया अच्छा आपका अंसर अच्छा अमर बता दिया सिया ने अमर नहीं पूछ रहा में बाकी सब दो लाग के उपर कितना बनेगा टेक्स प्लस सर्चार्ज बाकि सब लोग सो रहे हो गया एक करोड दो लाग के उपर टेक्स प्लस सर्चार्ज कितना बनेगा एक करोड दो लाग के उपर टेक्स प्लस सर्चार्ज कितना बनेगा सर हम आंसर निकाल रहे हैं ओके परफेक्ट है स्टैब नंबर टू क्या करेंगे सोराफ कि इस ऑगर एक रोड कर टेक्सकेर निकाल लेंगे इतना एगा सब स्राइग कितना हो गया टुक्ष निंग्म कितना हो गया कि तुफ्ष युललसटे नहीं नहीं डिफ्रेंश इंकम पूच रहा हूं सब्सक्राइब तूला सर्फ हाम कितना हुग गया से टूलाइ ट 혁 कना हो गया सै एक शाक्त म कहले अ में सब्सक्राइब एंकिसा रिंट टू लग सर अ झारेक्ट छफिट अ प्रेड गरेंगे कि फॉर प्रेसेंट है डाजुकाशन चाहस। थर्टी त्री ट्री ट्वटी एट थाउटन है तो आंसर आ गया थर्टी त्री ट्वटी यह बात सबको समझ आई गया जिसको नहीं आई पूछ लो है सबको एवरिबड़ी क्यों इससे अवरिबड़ी कु सबको एवरिबड़ी एवरिबड़ी क्यों अदिकार है, MR क्या है बच्या है अधिकार, سब को लगेगा, क्यों बच्या क्योंकि MR अधिकार है, मानव अन्म्यूट करना मानव अन्म्यूट करना बच्चा फटास एस सर, NR को भी लगेगा नौन रेजिडेंट को अधिकार है आप बताओ मुझे जो डिफ्रेंशियल इंकम कमा रहे हो उससे ज़्यादा अगर आपसे टेक्स ले तो दुख होगा न यह सर यह कोई अच्छी बात है कि मैं इंकम कमा रहा हूं दो लाक मेरे से टेक्स ले रहे हो चाल लाक नहीं सर तो इसलिए MR तब को लगेगा सब को मिलेगा यह सर परफेक्ट चल यह टेक्स रेट याद होगी हम की यह सर माना फिर भी पता है गलत करके आओगे एक्जाम में क्यों सर क्योंकि बेवकूफ वो आप लोग बच्चे क्या करते हैं इंडिविज्वल की टेक्स लेब इतनी प्रैक्टिस कर लेते हैं कि वो यह सर देखते ही नहीं मतलब पता है आप लोग इतने भावुक हो जाते हो एक चीज हमेशा याद रखना जीवन में अगर आपको अच्छे नंबर चीए सक्सेस्फूल बनना है तो चीजों को एनलाइज करके आंसे करना चीए देखो दो बंदे मानव दो तरीके के लोग है एक तो वो जो बिना सोचे बोलता है एक वो जो सोचने के बाद बोलता है यह सर कौन ज़्यादा सक्सेस होलोगा जो सोचने के बाद बोलता है अगर मान लो जो बिना सोचे बोलता है वो जल्दी आंसे कर देता है और जो सोच के बोलता है वो आंसे थोड़ा लेट करता है ब बगंने दुनिया दीनि आपको ऐसा लगता है कि ने तो दूनिया दीन थीनित लेने वाली बा॥ आ लिए लेता है तो आप हर चीज को ले लांतOOOO खियरेस को अस्धार कर लोकल है तो यह तो ब्राइब thrown खीजिए है तो कि सरब लगता है नहीं तो क्यों है नि की मुझे नहीं पता क्यों है चलो लोकल अथोरिटी छोड़ दो एक्जाम में नहीं आता है फिर भी याद करना चाहो तो फ्लैक 30 परसेंट और बिल्कुल सेम लोकल अथोरिटी इक्वल टू मानव लोकल अथोरिटी इक्वल टू पर्म वाला बिल्कुल सेम अया कोई तो ऐसा बच्चा है जो बात ही नहीं कर रहा मुझसे क्योंकि मुझसे तो पांच ही लोग बात कर रहे है यार अरपिता अरपिता कम यार ऐसे कैसे चलेगा अथूल अरपिता अराधना कितने सारे मुटिंग को कि अ कि शिवा श्रेया सोनु सुच्रिता तीशा तीशा दो तीशा है अभी आंसर प्रिंदा हां कौन बोल रहे हैं जी को बात कर रहे हैं नाम बताईएगा अपना तीशा कौन से वाली तीशा डबली वाली या आई वाली आई वाली तीशा आजए ये चले आगे तीशा तीशा अब हम पढ़ने जा रहे हैं कोपरेटिव सोसाइटी का टेक्स ये एक्जाम में नहीं आता तीशा फिर भी अगर आपको याद करना है तो केवल याद करने के बॉंट ओ व्यू से पहले 10,000 पे 10 पर अगले 10,000 पे 20 प ऊपर 30 पर तीशा एक बार इसमाइल करो इसमाइल करो क्यों क्यों क्या फालतू की इस लेब है बोलो क्या फालतू की इसलेब है क्यों फालतू की है क्योंकि 10,000 पिन toughie 10 पर ये उसके ऊपर nada 20 और उसके ओपाटिस तो directly इस ही बोल दो न अरे तीशा एक्जाम में तो यही करके आना है बट आप सोच पारे हो जो मैं सोचना चाहरा हूँ क्या ही फाइदा कर लिया स्लैब करके यस और नो सर क्या ही फाइदा कर लिया गुन मैं आपको वापिस से बोल रहा हूँ कि घर पे जाके और आप यह प्रेक्टीज मलब कैसे करते हैं ठीक है तो प्लीज आप यह क्वेशन मुझसे मत पूछ हो ठीक है वही मेरे अकोर्डिंग तो एक बटन होता है उसको अन्म्यूट करो अन्म्यूट हो जाता है अगर फिर भी नहीं समझा रहा तो घर पे परस्नली दूसरे फोन से एक बार करके देख लेना ठी कि तीश्या दस हजार पे क्या है और बीस हजार से उपर बीस हजार तक बीस परसंट और तीश्या आप इतने नाराज क्यों हो रहे हो मुझसे गलती हो गई सोरी इसने नाराज क्यों साउंड कर रहे हो ठोड़ा एनेरजी लाक्या पर इस ऐस कीरत क्या है बच्चा एक करोर तक रह, इक करोर से लेके दस करोर तक और 10 क्रूड से उपर 12 चलो आप इसमें एक special rate आई है क्या special rate आई है कि अगर आप तो दो चीजें आपर इंपॉरेंट है दो कौन सी चीजें इसब्स एक और मैनिफेक्टरींड अगर आप रेजिडेंट भी हो प्लस है मैनिफेक्टरींग तो आप टेक्स रेट दे सकते हो 15 अगेर कौन हो आप लेकिन condition क्या है condition यह है कि आपका जो setup है या registered है वो कब होना चाहिए on or after और जो manufacturing है वो कब से start हो जानी चाहिए जानी कि मैं यह कह सकता हूँ कि आपका previous year 23-24 में setup भी हो जाना चाहिए और manufacturing भी हो जानी चाहिए अगर आपका setup 23-24 के अंदर अंदर हुआ और manufacturing भी start कर दी 23-24 के अंदर अंदर तो आपको क्या option दिया गया government दौरा फ्लैट 15% की rate के उपर tax आप है दे सकते हैं अगर आप other resident हो कोन हो आप अगर आप other का मतलब बच्चा तो manufacturing नहीं तो उस case में आपको कौन सा rate ले सकते हो आप 22% और इसमें कोई condition नहीं है ठीक है याद हो गया नहीं भी हुआ चलेगा मुझे कोई दिक्कत नहीं नहीं आता है ठीक है अच्छा कंडिशन है अच्छा इसमें क्या है बच्चा देखो सर्चार्ज की रेट क्या है यानि कि अगर सोसाइटी 50,000 रुपे कमाएगी तो उसके उपर टेक्स अगर मान लो यह है अधर रेजिडेंट तो टेक्स कितना बनेगा इंटू प्लस क्या होगा कितना हो गया बारा जार सो रुपे प्लस क्या होगा चाप पसे इस एट ओके मतलब सर्चार्ज का कोई भी ब्रेकिट नहीं है अगर आपकी इंकम एक अजार रुपे है तो भी सर्चार्ज लगेगा लगेगा इन दोनों स्कीम में कौन सी स्कीम में बच्चा इस्पेशल इस्पेशल टेक्सरेट दो तरीके की कौन कौन सी वन फिफ्टीन बी डबल ए ए स्टीक है यह सेक्शन नंबर है याद करने की ज़रूरत नहीं है चले आगे चलो condition क्या है अब बच्चा एक चीज़ तो समझते हो तीशा अगर आपको 15% फ्लैट दे रहे हैं या 22% फ्लैट दे रहे हैं तो definitely condition तो होंगी अगर condition नहीं होगी तो कोई slab को मानिख ले गहीं नहीं आ हाँ अगर मैं आपको दो प्लेट दूँँँ हैक में लड़ु एक में दस लड़ु कौं सी चूज करोगे अगर मापको दो slab दूँँ एक में 30% एक में 22% कौन सा चूज करोगे जक्स 15% वाली नहीं नहीं आरे 15% वाली तो resident manufacturing को है मैं बात कर रहा हूँ other resident other resident को एक मैं तू 30 वाली एक 22 वाली कौन सा choose करोगे कंडिशन है क्या conditions है देखो आपको 10 AA का benefit नहीं मिलेगा अगर नहीं पता कोई बात नहीं आगे पढ़ेंगे 33 AB section यानि की tea coffee rubber development account का exemption मिलता है जो आपके course में नहीं है वो आपको नहीं मिलेगा यह आपके course में है क्या नहीं मिलेगा बच्चा तीशा एडिशनल नहीं मिलेगा scientific research के उपर जो आप donate करोगे उसका deduction भी नहीं मिलेगा आपका जो specified business है 35 AD वो भी आपको नहीं मिलेगा agriculture extension project आपके course में नहीं है उसका deduction भी नहीं मिलेगा और आपको chapter 6 A के deduction भी नहीं मिलेगा केवल एक deduction मिल सकता है वो है 80 double J double A यह बात समझ आई क्या नहीं आई तो भी चलेगा मुझे मुझे कोई दिक्कत नहीं है इसमें क्योंकि यह काफी unimportant है ठीक है तीशा के अलावा कोई आना चाहेगा फटा फट वंसी का डू यू वांट तू कम वरिंदा यू डू यू वांट तू कम बहुत मज़ा आएगा मैं सच्छी बता रहा हूं अन्म्यूट करके बढ़ने में अगला टोपिक इंपॉड़ेंट है जिन्होंने hand race किये हैं उनसे मैं पहले भी बाते कर चुका हूँ इसलिए मैं उनसे अभी बाते नहीं करना चाहरा था बट ठीक है अनीश आजा भाई चला नीश और यह सब चीजे जो हैं वह हम पीजी बीपी में यह सेट अफ में बढ़ेंगे और यह पीजी बीपी में बढ़ेंगे ठीक है यह सर्व लाइन मैंने यहां पर लिखी है ताकि complete हो जाए अनीश अब important topic अपना domestic company का taxation ठीक है अपने इंडिविजुल का बढ़ा प फर्म को अंदर कोई new tax regime भी है special नो सर नहीं फर्म के अंदर केवल एक है क्या है क्या है अब हम जो important पढ़ने जा रहे हैं वो है domestic company अच्छा दस रुपे की चोकलेट अगर तु का definition बता दे कोई अगर कोई भी अगर का definition बता दे फटा फट दस रुपे की चोकलेट मेरी तरफ से लिख लेना कि अन्म्यूट करो फटा फट देखके ने इंडियन कंपनी और वो हैज मेड़ देकलेरेशन ऑप डिविट इंडियन कंपनी है वो क्या है और जो इंडिया में डिविडियन देती है सर वह भी डिमेस्टिक कंपनी है आपका नाम क्या है सौरव सौरव दस रुपे की चोकलेट लिख लो सौरव ने डिविडियन कंपनी का definition बताया क्या एवरी इंडियन कंपनी जिसका रेजिस्टर्ट ओफिस इंडिया में हो दूस तो मैंने आपको एक चीज़ पताई थी कि डिमेस्टिक कंपनी के definition इंपोर्टन इसलिए लिए क्यूंकि आपको पता तो होना चीज़ है न कि डमेस्टिक की tax rate क्या है आपको यह तो पता होगी डिमेस्टिक कंपनी का definition क्या है यह सो नौ है yes "'BER Mundy कंपनी का Taxidate पढ़ रहे हैं? उनको यही नी पता Dome matéri सब्सक्राइब का Definition क्या है ? तो क्या मतलब है Yes or no ? yes , अब डोमेस्टी कंपनी काistem आपन चेक्स रीट पढ़ रहे हैं डोमेस्टी कंपनी का टेक्स रेट दो भागों में बाता है नॉर्मल और special, normal tax rate पढ़ रहे हैं अभी बच्चा, कौन सा पढ़ रहे हैं पहले normal normal tax rate में government ने क्या बोला अगर आपका previous year 21-22 का turnover 400 करोड से कम है, तो क्या rate पे tax लगेगा 25, और अगर आपका 21-22 का turnover या तो है नहीं या फिर 400 करोड से ज़्यादा है तो क्या rate लगेगा 30% जितने भी लोग सो गए वो जग जओ फटाफट, और एक बाद chat box में लिखके बताओ जिन्दा है, क्योंकि अब जो हम समझने जा रहे हैं, वो इतना important है कि आप लोग इस topic को पढ़ने के बाद में अपने friends के साथ जरूर बोलोगे कि आकास सर की classes जोइन कर दो इससे अच्छा कोई पढ़ाई नहीं सकता इतना important topic बताने जा रहा हूँ अनीस, are you ready? Yes, sir पका? Yes, sir अनीस, जब कोई individual की बात आती है बेद भाव करने की discriminate करने की, कि गरीब है अमीर है, तो हम किस चीज़ को base बनाते हैं? मलब किस चीज़ पर यह decide करते हैं कि कोई अमीर है कि गरीब है? टोटल इंकम परफेक्ट, टोटल इंकम के basis पर हम यह decide कर लेते हैं कि वो बंदा गरीब है या अमीर है, यानि कि अगर कोई इंडिविज़ जिसकी टोटल इंकम धाई लाग है, तो उसके उपर टेक्स किता लगेगा? क्योंकि वो गरीब है अगर कोई इंकम कोई इंडिविज़ पांस लाग रुपे कमा रहे है तो उसको धाई लाग के उपर पांस परसेंट, बारा जा पांसो क्योंकि वो गरीब है अगर कोई इंसान 10 लाग रुपे कमा रहे है तो उसको एक बारा पांसो क्योंकि वो गरीब है अगर कोई इंसान 3 करोट रुपे कमा रहे है तो उसके उपर क्या लगाएंगे? स्लैब भी लगाएंगे तर्चास भी लगाएंगे क्योंकि वो अमीर है yes or no yes sir समझ आया इतना yes sir अब मैं तुझसे यह पुछना जा रहा हूँ कि कोई company अमीर है कि गरीब है यह कैसे बता करते है turnover से turnover पे सर यह बात किस किस को समझ आई कि company गरीब है अमीर है यह profit पे dependent नहीं करता सर क्या बात कर रहे हो सच में हाँ कोई company छोटी है या बड़ी है क्या उसके profit पे depend करता है या turnover पे turnover पे यह बात किसको disagree है वो मुझे बता दे कोई disagree करते हैं तो बजा दो मैं क्या कह रहा हूँ कि individual गरीब होगा कि अमीर वो total income पे depend करता है लेकिन कोई company छोटी होगी की बड़ी वो depend करती है उसके turnover पे क्या ऐसा possible है कि एक company जो की 5000 करोर का business कर रही है लेकिन profit जीरो और क्या यह possible है कि एक company जो एक करोर का business कर रही है लेकिन profit 80 लाग बिल्कुल possible है yes or no yes sir तो यानि की disagree कर रहे हो जो disagree कर रहे है unmute करके बाते करते है आज़ो अगर कोई disagree करता है कि एक company turnover के basis पे छोटी बड़ी नहीं होती profit के basis पे छोटी बड़ी होती आज़ो देखो मेरी फिरकी ले रहे हो तो बहुत गुरा गर रहे हो क्योंकि जिंदगी आपकी फिरकी लेगी मेरे का जाता है लेकिन आपके पास अगर genuinely कोई कारण है तो आज़ो I am ready to hear मुझे भी अच्छा लगेगा कि मेरी knowledge announcement हो क्योंकि मैंने तो यही सोचा कि कोई company छोटी है या बड़ी है वो depend करता है कि उसकी turnover कितनी है क्योंकि ऐसी बहुत सारी companies है जिनकी turnover बहुत ज़्यादा है लेकिन प्रोफिट नहीं हुमारी कि यस और लो इस लिए इस लिए बच्चा कि अनीज इस लिए अनीज इस लिए आगे बताना इस लिए क्या किसका turnover फोर करोर के उपर रखा उसमें की फाइब पर सिंग सब्चार स्लैब रखा आप जो पूर करोर से उपर कमाके हैं तो उसमें 30 पर सिंग का अच्चा ये लाट नाइए 7 अगर किसी का turnover चारसो करोर से कम है तो पूरी इंकम के उपर कितना पूर्सें लगेंगे और अगर किसी का turnover चारसो करोर से ज्यादा है तो पूरी इंकम के ऊपर now higher कौन से हr कथ देखेंगे अभी आपका एर कौन सा है 152 ब entropy अ वाइज है 21-22 क्यों? मेरा question समझ आया सबको? पहले तो ये बताओ question समझ आया? chat box में लिखके बताओ मेरा सवाल, मेरा question समझ आया? हम कौन से previous year का text निकाल रहे हैं? कोई एक बच्चा जो मुझसे बात कर लिया नहीं, साफ म्यूट पर चले जाओ. कोई एक बच्चा जो मुझसे बात कर लिया हो, आजाओ. येस सार. आजी, कौन हो, आप नाम क्या है बच्चा? सार, पूर्वा. पूर्वा? पूर्वा इतनी दुखी क्यों है? नहीं हूँ सार. पूर्वा, मुझे बता, आप कौन से year का text निकाल रहे हो? पूर्वा, आपका एक्जाम कौन सा है? अटेम्ट. सार, ये जैन्वेरी. जैन्वेरी ट्वेंटी टू? नो, सार, ट्वेंटी फाइज. अच्छा, प्रीवेस ये कौन सा है बच्चा आपका? सार, प्रीवेस येर, 2023-2024. एंग ओर, आपको इतना दो बता है. सार, आपने ये पूछा था ना, कि कौन से year का text निकाल रहे हैं अपने? हाँ, तो text कौन से year का निकाल रहे हैं? सार, टेक्स कैलकुलेट कर रहे हैं, बच्चा 23-24 का? हाँ, तो आपने 21-22 क्यों बोला? वापिस से पूछ रहा हूं, पुरुवा. टेक्स कौन से year का कैलकुलेट कर रहे हैं? 23-24 का. करनोवर कौन से year का देख रहे हैं? 21-22 का. क्यों? क्योंकि 23, अपने जो प्रीवेस year है, 21-22, उसका अपने, जो अपना current year होएगा, 23-24, उसमें एसस करेंगे न, कि कितना आपनोंने कमाए हैं? नहीं, मैंने question क्या पूछा पुरुवा? इंकम टेक्स कौन से year का निकाल रहे हैं? 23-24. इंकम टेक्स निकालने के लिए rate चीए. चाहिए ना rate? येस सर. रेट देखने के लिए turnover चीए. येस सर. turnover कौन से year का देख रहे हैं? 21-22 का. क्यों? क्योंकि अपने 21-22 end होगा 31st March को. 31st March 22 को end हो जाएगा वो तो, correct है? और जो अपना अभी जिस year में अपने टेक्स निकाल रहे, 23-24 में. वो 1st April से start होगा. तो फिट 21-22 का अपने 23-24 में तो calculate करें. प्रीएस येर 21-22, प्रीएस येर 22-23, एंड प्रीएस येर 23-24. मैंने simple कर दिया. turnover कौन से year का देख रहे हैं? 21-22. टेक्स कौन से year का निकाल रहे हैं? 23-24. रेट क्या होगा? बताओ. अच्छा, प्रोफिट तो बताएं नहीं, सर. प्रोफिट क्या है? प्रोफिट है 10 करोर. रेट बताओ. 25-25 परसेंट. 25-25 परसेंट. बिल्कुल सही है. क्यों? सर, क्योंकि जो अपने प्रोफिट है, वो 400 करोड से कम है. पागल हो गया आप लोग थोड़े से? प्रोफिट है? टर्नोवर? यहीं, टर्नोवर, टर्नोवर. हाँ, टर्नोवर 400 करोड से कम है. कौन से साल का? मतलब आपने आंसर तो सही बता दिया. कि सर, 21-22 का टर्नोवर क्योंकि 400 करोड से कम है, इसलिए टेक्स रेट क्या होगा? 25-25 परसेंट. 21-22 का क्यों देख रहे हो? 22-23 का क्यों नहीं देख रहे? 23-चोबिस का क्यों नहीं देख रहे? बहुत ही सिंपल आंसर इसका. आपाउंट आता है? 23-24 हम एर में है और 22-23 का हम टेक्स निकाल रहे हैं. तो मारे पास टर्नोवर तो 21-22 का गिवन होगा ना? नहीं, थोड़ा सा गलत बोल दिया आपने. वापिस बोलो क्या बोल रहे हो? हम कौन से एर का टेक्स निकाल रहे हैं? 22-23 का क्या बात कर रहे हो? 22-23 का टेक्स कब निकाल रहे हैं अपन? तुछ भी बोलोगे आपने बात सही बोली लेकिन थोड़ा सा फस गए वापिस से बोलो टेक्स कौन सी एगा निकाल रहे है 23-24 का तो 22-23 का टर्नोवर क्यों नहीं ले रहे और घदो इधर आओ 22-23 का टेक्स टर्नोवर लोगे कैसे क्यों क्यों क्योंकि 22-23 का टर्नोवर फाइनल कब होता है सेप्टेंबर महिने में अब आदे बच्चे तो समझ गए आदे बच्चों की अभी भी बत्ती नहीं जली सर क्या बोल गए भाई साब वापिस से बोल रहा हूं मैं 23-24 इयर स्टार्ट कब हो जाता है स्टार्ट कब हो जाता है 23-24 एक अप्रेल 2023 एक अप्रेल 2023 2023 से लेकिन जो 22-23 का टर्नोवर है वो फीगर कब निकल के आती है 31 सम्टमबर लागब सितमबर में अब जब सितमबर तक आपको टर्नोवर ही नहीं पता तो उसके वेसिस पे आप टक्स रे्टी साइड सर इसका टर्नोवर final कब होगा final turn insult आपको क्या लगता है 31 तारी को final हो जाता है turnover लो सर्शल 16o इसका final turnover कभ निकलके आएगा अरॉंड around कौन से महीने में september september 23 में मानते हो ना इस बात को तो जब सप्टेम्बर तेश्ट तक टर्नोवर ही नहीं आ रहा तो वो टर्नोवर अपन बेश से नहीं बना सकते हैं इसलिए 21-22 का टर्नोवर देखा जाता है बात समझेगी नहीं कहने का मतलब अगर आप रट्टूर्ट होता हो तो कहने का मतलब केवल इतना सा है कि जिस एर का टेक्स निकाल रहे हो उसके दो साल पहले का टर्नोवर देखा जाता है बात कतम और अगर कोई समझदार है तो वो समझ गया कि सर जिस year का text निकाल रहे हैं उस year का turnover तो देखी नहीं सकते और उससे पहले वाले साल का turnover भी final नहीं होता तो देखेंगे कौन सा प्रीवेस टू प्रीवेस यह एक बार yes लिखके बताओ अगर यह concept समझ आया और नहीं आया तो भी बता दो कि नहीं आया सर एक दो तीन चार पांच छह साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा चोदा पंदरा सोला ठीक है आ गया अच्छा मेरा एक question आपसे है कि यार अपन current year का turnover ले लेते हैं क्योंकि text तो तभी final होगा जब turnover final होगा text तो तभी देंगे ना जब turnover final होगा तो आप current year का turnover देख लो ना दिक्कत का है problem का है कोई एक बच्चा जो अपने आपको समझदार मानता है unmute करो जिसको actual में पढ़ाई से मतलब है जो सुन रहा है मेरी बात unmute करो अंकूर और इशिका दो बच्चे है ना अंकूर इशिका सिया जो भी हैं टीनों से मेरा question है कि एक बात बताओ कि अगर आप 23-24 का tax निकाल रहो करेक्ट है तो 23-24 का tax तो तब ही निकालोगी जब साल खतम हो जाएगा और साल खतम होने के बाद turnover पता चल जाएगा turnover पता चलने के बाद profit पता चल जाएगा जब tax आप साल के बाद में देने वाले हो तो current ही है कर टरन ओवर ले लो ना सब्सक्राइब करना पता है ना सब्सक्राइब जिसने यह आंसर दिया ना कि एडवांस चेक्स तो पे करना पड़ता है ना 20 रुपे की चोकले मेरे नाम से नाम क्या था उसका अंकुर अंकुर वेरी गुड अंकुर सेल्यूट मैंने क्या बोला कि भईया 23-24 का टेक्स कब दोगे प्रिविएस यह 23-24 का टेक्स आप दोगे सेप्टेंबर या ओक्टोबर 2024 तो ठीक है करन टियर ही ले लो ना नहीं क्योंकि 23-24 में आपको क्या देना पड़ता है और एडवांस टेक्स के लिए रेट तो चाहिए ना तो रेट रिसाइट करने के लिए दो साल पहले का टर्नोवर नित्मा सर नहीं समझाया कुछ भी रटा माल ने हां माल दो रटा क्या है सर रटा यह है कि अगर आपकी 21-22 की टर्नोवर 400 करोड से कम है तो 25 परसेंट एग्जेक्ली 400 करोड है तो भी 25 परसेंट चलो मैं आपसे क्वेशन बूछ रहा हूं मुझे आंसर चीए टर्नोवर प्रीजियर इक्टिस बाइस 350 करोड अनकु easier 145 करोड टे एक्स बताँ मुझे तो अमाउंट बताओ मुझे तो अमाउंट बताओ कुई मानव पुर्वा मानव और पुर्वा क्या किया आप लोगोंने 25% फ्लाट रेट लगा दिया 390 अब कुछ पागल से हो गया सर फॉर फिफ्टी पे लगेगा लेकिन हम जो फ्लाट रेट है वो प्रिविएस यह ट्वंटीवन ट्वंटीटू के हिसाब से देखेंगे यह विना बात यह आर्गिमेंट चीए मुझे क्लास में घदेड हो जो 390 पे लगा रहा है वो तो मरी जाओ आजी जो 450 पे लगा रहा है वो कलमर जाओ और जिसने यह बोला कि दोनों पे नहीं लगेगा प्रॉफिट पे लगेगा नालाइब टॉन ओवर का 25% टेक्स दोगे क् किसी ने पूछा कि सर प्रॉफिट कितना है यह तो बता दो इस सब्सक्राइब गदेड हो हो तो यह समझ आया गया जिस जिसका डाउट था जिस ने गलत किया उसको समझ आया गया तर पर आपने लिखा है टॉन ओवर ग्रॉस रसीट पे टैक्स रिट लेस देन 400 प्रॉस तो उस पर भाई मैंने टैक्स रेट लिखा है मैंने यह नहीं लिखा 400 के उपर लगेगा मैंने बोला है कि अगर आपका टर्नोवर 400 करोड तक है तो टैक्स लगेगा 25 परसेंट किस पे इंकम पे अच्छा ओके ओके ठीक रही है आप यहां पर लिखो 25 परसेंट ओ कोन हैं है अलीं कि इंकम बच्छा टर्नोवर का 25 परसेंट डेने लग गए तो आप तो तो नुत जाएंगे सर भी तर्णोवर का 25 परसेंट होता है क्या समझे कि नहीं पक्रूदीन कह रहे हैं इंक्म टेक्स क्रोओष टंवर टेक्स जानी कि आपने टंवर टेक्स निकाल दिया इंक्म टेक्स निकालना है नालाय को Ace that okay यह एक्जाम में करके आते हैं बच्चे मेरे पास बुक आती है बच्चोंगी कि Sir आपने तो कह था कि अगर turnover 400 करोड से कम हो तो turnover का 25% tax लगेगा turnover का नहीं profit का is that okay yes sir surcharge का rate याद कर लो सब लोग फटाफट से surcharge का rate याद करो आपको एक चीज़ समझ आ रही है कि मैं class में करता क्या हूँ जितनी भी आपकी गलतियां possible हैं वो गलतियां करवाता हूँ क्यों करवाता हूँ ताकि आप exam में ना करो is that okay yes sir जितनी भी गलतिया possible है वो सब गलतियां कराऊंगा और बहुत डाटूंगा मलब आप लोगों को लजजित करूँगा लजजित जरूरी है बच्पन में हमारी होती थी तो हम सोचते थे हम भी करेंगे मोका मिला है तो छोड़ेंगे नहीं चलो सर्चार्ज की रेट याद हो गई अगर इंकम अप टू वन करोड है तो निल अगर इंकम वन करोड तू टैन करोड है तो और अगर टैन करोड के ऊपर है तो 12% 12% 12% आप इंकम निकाल रहे है तो नहीं हो आप चलो सर्चार्ज हेल्थ एंड एजूकेशन सेस फो परसेंट चलेगा चले आगे अब इस पेशल टैक्स रेट आया है डॉमेस्टिक कंपनी के लिए स्पेशल टैक्स रेट पहला क्या है डॉमेस्टिक एंड मैनिफेक्ट्रिंग कंपनी जैसे ऊपर फिफ्टीन था अदर डॉमेस्टिक के लिए रेट क्या है चलेगा अच्छा यहां पर रेजिदेंट वर्ड क्यों यूज नहीं किया नहीं रेजिदेंट वर्ड यूज नहीं किया क्योंकि डॉमेस्टिक कंपनी इस इंडियन कंपनी के लिए डॉमेस्टिक कंपनी के नेवर भी एंड का पढ़ेंगे रेजिदेंशल स्टेटस में तो यह जहां डॉमेस्टिक वर्ड आ गया वहां पर बाइड डिफोल्ट क्या है और चीक है तो किस बच्छे का डॉट आया जागी सर उपर तो आपने आर और एन रूज किया था यहां पे तो आप केवल डॉमेस्टिक और डॉमेस्टिक की लिखरे हो डॉमेस्टिक कंपनी विल ओल्वेज भी रेजिदेंट इन इंडिया चलो कंडिशन क्या है बिल्कुल सेम है बस यहां पे वहां पे केवल 23 तर्टीफर्स मार्श तुट्वाज़न ट्वेटीफोर और सलचास रेट क्या है तैन परसेंट विदाउट इनी थ्रेश्योर लिमिट विल्कुल सेम है उपर भी यही था कोपरेटी ससाइटी में और एचसी 2 वह थो सब में सेम है ठीक है अचा वपर भी यही डिडेट्शन अलाओद नहीं थे 100 डबाल डूपर और वीस्टोरेशन अलाओद नहीं था सिंटिफिक रिसर्च का डॉनेशन अलाओद नहीं था इस्पैसिफाइड बिजनस का डेट्शन अलाओद नहीं था जिसको समझ आ है ठीक है नहीं समझा रहा चलेगा क्योंकि यह टॉपिक फीजी वीपी की हैं इस कंप्लिटली फाइन इसकिल डवलप्मेंट का सब्सक्राइब करेंगे सब्सक्राइब करेंगे याद करो क्या रेट है अगर इंकम एक करोड तक है तो दस करोड़ है तो दस करोड़ से जादा है तो वाए लोग इतनी कम क्यों विकॉस टैक्स रेटी कोटी परसंट इतना रहाई है एक्जैक्ली सर टैक्स रेट जब 40 परसंट है तो सल्चाज तो कम रखना ही पड़ेगा वरना यह कंपनी भाग जाएगी सर यह तो बहुत ज्यादा है मुझे तो खईबा लगता है इतना ज्यादा टैक्स रेट ले क्यों रहे हो सर किसी का 40 परसंट प्लस सर्चाज प्लस एचसी सोचो आप इमेजिन करो आप एक फोरेंड कंपरी चलाते हो इंडिया में आपका लगबग 50 परसंट एक्स कोन ले जाए कि इंडियन कोर्मेंट क्या करोगे आप इस फुद खुजी कर दूँगा कोई बात होती है कमाई आप करो और टैक्स को ले जा रहे हैं इंडिया वान सरकार करेंगे लिए को बताएगा मैंने क्या लिखा अभी इस थाड़िकाइप परसंट फिनेंशल सर्जो नया एक्ट आया है जो मही के लिए अप्लिकेबल है किनके लिए मैं उनका टैक्स रिट कितना हो गया है MPQ में पक्का आएगा यह बड़ा क्वेशन नहीं आएगा ये अभी के लिए नहीं आगे के लिए और यह का ट्रेंड रहा है जब नेक्स्ट अटेम्ट के लिए कोई अमेंडमेंट होती है तो वह क्वेशन इस अटेम्ट में पूछते हैं आता है है तो यह mcq पक्का आएगा किसका taxation foreign company किसका foreign foreign company का आपके लिए निवरी के लिए क्यों क्यों कि हम पढ़ रहे है इसलिए क्या रेट 40% लेकिन ज्यादा है लग रहा है ना ज्यादा है यह सब्सक्राइब करा चुका हूं कोई एक बच्चा मुझे इस्टेप पढ़के बता दे इस्टेप नमबर बन 1. Calculate tax plus surcharge on net total income actual uses and step number b calculate tax plus surcharge on total income without considering incremental income step c deduct step b from step a step number d uh write down additional income over and up over and above nearest surcharge slab incomes step e marginality could be found by deducting step c to step d step f deduct mr from step a step g add health and education says which is 4%. इसे अल्रेटी कर चुकि अपन जैसे की जिग्यासा की एक्जामबल में हमने सबसे पहले tax निकाला था दो करोड़ सबसे पहले क्या निकाला था यह सब 50 लाग फचास इसार फिर किस निकाला था पचास लाग पर फिर दोनों टेक्स को क्या किया था और फिर और फिर इन दोनों को माइनस करके क्या आया था और माजिनल रिव जो आया था उसको कहां से माइनस कर दिया था एक्च्वल इंकम से स्टेप बन से एक्च्वल इंकम नहीं टेक्स ओन एक्च्वल इंकम से ठीक है इसका मैंने एक्जांपल लिख दिया आप लोगों के लिए ठीक है चलो अब लास्ट टॉपिक ऑफ दे डे विच इस रीबेट आप लोगों को मैं बता दूँ कि रीबेट जो है वो बहुत ही होट टॉपिक है क्या है क्योंकि रीबेट में लड़ाईयां चल दिया है क्या चल रही है लड़ाई चल रही है सब कब पढ़ाओगे लड़ाई लड़ाई पढ़ाएंगे आपको कैपिटल गेन चैप्टर में आज लड़ाई में पढ़ाएंगे रीबेट में बहुत बड़ी लड़ाई चल रही है बहुत बड़ी बहुत ज़्यादा बड़ी सुप्रीम कोर्ट तक चला गया रीबेट का गेस कितनी बड़ी लड़ाई चल रही है इवन आई सी ए आई ने भी अभी तक इस पर कोई स्टेंड नहीं लिया सर मार्केट अलग कर रहा है और गवर्मेंट अलग कर रही है लेकिन वो कब पढ़ेंगे हम कैपिटल गेंड आज जो रीबेट पढ़ने वाले हैं वो सिंपल है चलेगा अज जो अभी रीबेट पढ़ रहे हैं वो सिंपल है चलो रीबेट किसको मिलती है बच्चा रेजिडेंट इंडिविजबल को इसको याद करने का तरीका बता दो मैं इतना प्यारा तरीका बताने वाला हूँ जीवन में आप कुछ भी भूल जाओगे मैं कह रहा हूँ हो सकता है आप अपना नाम भूल जाओ लेकिन रीबेट किसको मिलती है ये कभी भी नहीं भूलोगे सब क्या करने वाले हो मुझे बात बताओ यार कौन आएगा एक बच्चा ही आ सकता है पुरुवा एक बात बता यार जिसकी इंकम एकजेक्ली 5 लाख रुपई है उसका टेक्स कितना बन रहे है अभी तक जितना पड़ा वन लैक अरे ना मराएगी क्या कितना बन रहे है 12,500 ओल्ड की बात कर रहा हूँ मैं ठीक है ठीक है गवर्मे ने पता है क्या किया यह बात है Congress Government की किसकी? Congress Government Congress Government को What Bank चीए था क्या चीए था? What Bank अब दो तरीके थे Congress के पास या तो वो यह बोलती कि पांसलाख रुपे तक income tax जीरो अगर ऐसा बोलती अगर Congress Government यह बोलती कि अप्टू 5 लेक जीरो तो इसका जो इसका जो implication है वो किस पे बढ़ता? सभी पे किस पे बढ़ता बच्चा? सभी पे जो बंदा 20 लाग कमा रहा है उसको भी फाइदा होता जो बंदा 30 लाग कमा रहा है उसको भी फाइदा होता जो 40 लाग कमा रहा है उसको भी फाइदा होता जो 2 करोर कमा रहा है उसको भी यह सर नहीं समझे क्या समझे सर अगर गौवंट यह बोलती कि पांच लाग रुपए तक इंकम टेक्स कितना जीरो तो सबको फाइदा होता यह सो नो यह सर अगर कोई इंसान पचास लाग रुपए इंकम कमा रहे तो उसका भी टेक्स कम बनता ना यह सर तो गौवंट ने चाहिए हमें तो रिलीव चाहिए हम टेक्स नहीं देंगे हम टेक्स नहीं देंगे और मज़े की बात यह है कि इस दुनिया में 140 करोड में से 149 करोड लोग कोन है जो 5 लाग से कम किंकम है तो मुझे बताओ पॉर्ट बैंक अगर मान लो 140 करोड में से 70 करोड लोग वो हैं लोग कमाते हैं तो 70 करोड में से 65 लोग 65 करोड लोग तो कोन है जो कम कमाते हैं correct है मैं भी data बहुत ही आपको कम बता रहा हूं बहुत कम बता रहा हूं मुझे बताओ vote bank कोन है वो 65 yes or no yes sir तर वो ही तो वोट डालने जाएंगे जो पांच लाग से ज़्यादा कमाते हैं वो तो इतने से हैं इतने से मतलब की पराथे के अंदर एक छोटा सा आलू छोटा सा छोटा सा नमक उतने से हैं तो वो तो वोट बैंक नहीं है फोकस किस पर करना था गौवर्मेंट क गौवर्मेंट ने पता है क्या वोला कि जो भी रेजिदेन्ट इन्डिविजूल है अच्छा वोट बैंक कौन होता है तरीका याद करने का क्या होती नाई क्या ऐओस्याट बेंक होता है क्या नोन रेजिडेंट वोड बैंक होता है नई केवल एक है जो वोड बैंक होता है कौन इसलिए रीबेट किसको मिलती है अब मुझे चैट बोक्स में बहुत बड़ा यस लिखके बताओ यस से भर दो चैट बोक्स कि आप लोगों को समझ आया क्या कि यह रीबेट का सेक्शन केवल रेजिडेंट इंडिविजुल को क्यों लगता है और प्रोमिस करो कि जीवन में कभी कंफ्यूज नहीं करोगे कि रेजिडेंट हुएफ को भी लगेगा कि नहीं लगेगा एक्जा सर रीबेट क्यों आया एक्चुल कहानी है यह रीबेट क्यों आया वोट बैंक रीबेट क्यों आया वोट बैंक रीबेट क्यों आया वोट एक्चुल कहानी है रीबेट आने के पीछे वोट बैंक जब रीबेट आया था ना तब गवर्मेंट ने जब फिनांस मिनिस्टर उसने यही बोला था कि इस देश के गरीब लोग जो कि पांस लाग से इंकम कम कमाते हैं उसके लिए बड़ी राहत है उनको हम रीबेट दे रहे हैं और यह रीबेट तब ही आया था जब लेक्षिम थे समझे की नहीं कि वह फाइदे हो गवर्मिंट के क्या मुझे बात बताओ बारह जाए पांसो पर है लर्ड कितना ही रेवन्ट्र हो जाएगा है ए सब्सक्राइब अग्रफ कर तो इस दो ऑड़ी वात है नुज परड़ी बात है दियूजिमेजिन करो अंजना न गरीबों को बड़ी राहत जो 5 लाग रुपए तक इंकम कमा रहे हैं उनकी हुई इंकम माफ गवर्मेंट ने 5 लाग रुपए तक की इंकम वालों की इंकम माफ की इस दुनिया में इस देश में 65 करोड लोगों को राहत मिदी कितनी बड़ी न्यूज है यसो नो यह सब्स वो कोई गवर्मेंट हार सकती है जिस गवर्मेंट ने डायरेक्टली 65 करोड लोगों को फाइदा दे दिया क्या वो गवर्मेंट रिलेक्शन हार सकती है कभी नहीं यह था रीवेट आने का मोटिव समझाया यह सब इस लिए रीवेट के वल किसको मिलेगा रेजरेंट टोटल इंकम 5 लाग रुपए है तो आपको रीवेट कितना मिलेगा जितना भी टेक्स है और 12500 विचेवर इस लोवर चीक है और रीवेट 112 एसे नहीं मिलेगा बट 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 अभी इस पे क्या चल रहा है डिस्प्यूट चल रहा है इस पे नहीं सब पे डिस चल रहा है चीक है तो अभी यह पॉइंट अपन डिस्प्यूट में छोड़ रहे हैं इस एट ओके यह तो यह डिस्प्यूट है इसके बारे में अभी फोकस नहीं कर रहे है अच्छा अगर पांच लाग दस रुपए इंकम है तो तो नो रिबेट एक रुपए का भी डिव एज है 65 यह टोटल इंकम है 4,90,000 बताओ टेक्स बताओ चैट बोक्स में या एक काम गरो रिबेट प्लस टेक्स दोनों चीज़े बताओ रिबेट भी बताओ और टेक्स भी बताओ रिबेट भी बताओ और टेक्स भी बताओ रिबेट भी बताओ और टेक्स भी बताओ मेरा सुनो बच्चों डारेक्ट ली आंसर मत करो मैंने क्वेशन क्या बुछा है रीने भी बताऊ कितनी धिये रीबेड कितनी धिये वह भी बताऊ और टैक्स भी बताऊ कि सौरव करना सौरव एक बार अन्मूट करना है कि वैलो सोरव आपका अंसर कैसे आया 9500 सब्सक्राइब लगती है अब बहुत सारे बच्चे हैं जिनका आंसर बारा जार आ रहे हैं उनको कुछ कहना चाहोगे अप कोई बाद नहीं सब्सक्राइब गलतियों से सीखते हैं इतने अच्छे बच्चे कहां से आते हो नित्या ने health and education says head कर दिया नित्या बच्चे ना लाए के सुचरिता का अभी भी सही नहीं आ रहा सुचरिता अभी भी 10,000 रुपए बता रहे हैं धूग के मर जाओ सच में मर जाओ सर रीवेट आएगा 9,500 ना लाए को रीवेट आएगा 9,500 और tax आएगा जिरो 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 जिसने भी 12,000 बोला आप प्रिपेर नहीं हो अभी एग्जाम के लिए आपको बहुत दूर जाना है यह जर्णी जो है ना आपकी बहुत लंबी है प्रेक्टिस करो चीज़ों को मैं जब कोई चीज लिखता हूं तो उसको इज़त दो बेज़ती मत करो जब मैंने 65 लिखा तो कुछ सोच के लिखा होगा ना इस बात को आप तो बिज़ती कर देते हो 65 यह की चलो अगर इनकी टोटल इंकम है 5,10,000 अब बताओ टेक्स बताओ बाकी सब कुछ सेम है इनकी इंकम है 5,10,000 टेक्स बताइए बाकी सब कुछ सेम है एवरी एवरीथिंग इस सेम जस इंकम चेंज हुई है अंकूर क्या बच्चा है यार ओ माइगोड कब सुद्रोगे आप रीबेट क्यूं दे रहे हो आप? क्यूं दे रहे हो अंको रीबेट है? क्यूं रीबेट दे रहे हो? क्या मज़ा आ रहा है आपको रीबेट देने में? बाप रे बाप और इसमें भी सब के आंसर अलग? ओ माइगोड शिट तीन आंसर आ चुगे मुझे तीन आंसर टेक्स प्लस हसी बताना है ना टेक्स प्लस हसी टेक्स प्लस हसी टेक्स प्लस हसी अब आपको मैंने हसी पड़ा दिया अब हसी को इग्नोर नहीं करोगे हमेशा टेक्स प्लस हसी हमेशा टेक्स प्लस हसी सब का answer सही आ गया अब 12,480 यही आ रहे गया वैसे देखता हूँ तीन लाग तक तो जीरो अगले दो लाग पे 10,000 और 10,000 पे 20% प्लस 10,000 प्लस 4% सही है 12,480 अगर इसमें भी किसी को doubt है तो पूछ लो मैं समझाना क्या चाह रहा था कोई बताएगा मुझे मैं क्या समझाना चाह रहा था इन दोनों एक्जामपल से क्या समझाना चाह रहा हूँ है 12,500 से maximum अगर रहेगा तो फिर रिबेट नहीं मिलेगा यानि कि 5,00,000 से रुपए अगर एक रुपए भी जादा हो गया तो रिबेट है नहीं मिलेगा चलो यह एक्जामपल भी नहीं समझाया तो टोटल इंकम है 5,10,000 रुपए कितने रुपए है 5,10,000 अब निकालो बाकी सब कुछ सेम है बाकी सब कुछ सेम है टेक्स निकालो 5,10,000 रुपए पे टेक्स निकालो अच्छा राउंड ओफ कर देना टेक्स को प्लीज बच्चा टेक्स को राउंड ओफ कर देना और फकुरुदिन टेक्स में HSE भी एड होगा HSE भी एड होगा ना लाइग येस टेक्स कितना हैगा 10,400 5,000,000 रुपे तक 10,000 और 10 रुपे पे 20% 2 रुपे तो 10,000 2 रुपे प्लस HSE 10,400 अगर 5,000,000 रुपे इंकम है तो तो 0 टेक्स तो काज रिवेट मिल जाएगा तर ये बात किसको समझ आ गई और जिसको समझ आ गई वो ये बोलो हाँ ऐसे करो हाँ इतनी ना इनसाफी हाँ हाँ करो करो अरे डरने की क्या बात है शर्मानी क्यों हो इक निना इनसाफी इनसाफी है 10 रुपे की बज़े से ओ माई गोड तो सब 10 पीज डूनेट कर देंगे ना क्या वो बोलेगा एक बच्चे का आंसर आ रहा है कि सब 10 रुपे कम ही दिखा देंगे देखो कम दिखाने का मतलब तो कुछ भी कर दो फिर तो मत ही दिखाओ रिटन ही फाइल मत करो अपन बात कर रहे है एस पर लो नो सब दिखाएंगे पर डोनेट कर देंगे ना अपने इंकम कम कर दी मैं यह कह रहा हूं कम दिखाओ गलत करो डोनेट करो डिटक्षिन ले लो एलाइसी में इनवेस्ट कर दो उसकी बात नहीं कर रहा है मैं मैं बात कर रहा हूं कि अगर दज पांच लाग-दस रुपे इंकम बन गई तो फिर तो हो है ना कि यह नहीं कहे रहा कि कम नहीं कर सकते कम तो करेंगे अरे मेरे पास कोई क्लाइंट आएगा और उसकी इंकम पांस लाग दस रूपे बन रही है तो मैं क्या पागल हूं जो अगर आप बिजनस करते हो तो 50-50 लाग से ज़्यादा आपको रिटन्फाइल करना है मेरा तो insulte क्रोस फो जा रह Şimdi है जिस दिन आएगा बारात लेकर आ एगे जिस दिनिकम डेक्स हमेगा बारात लेकर आएगा जिसमें वैंट भी होगा बारात भी ऊगी और बाजा भी होगा शीकर मैं क्लास के बाद आप से को नेक्क लाइए पर इसके लिए फीस लगती हो चीज़ की ओके नहीं जैनुविल ली मज़ा नहीं करता है ना चलो क्योंकि एक ही चीज़ है एडवाइस फ्री है कंसल्टेंसी फ्री नहीं है एक बहुत ही बड़ी जोक याद आता है मुझे एक क्लाइंट आया उस क्लाइंट ने पूछा सिये स ख्राइंट जाते कि बहुत से बहुत है मेरि यह यह इंकम है और मुझे इंपम टेक्स कम करना बताओं क्या करें अस ने बहुत रिए क्श से कंसल्टेंथी किंसी ना तो एडवाइस फ्री है कि सीज़े से कंसल्टेंशी लोग Tao तो इलो यह बात समस्झाया गी आगे चले अब बात करते हैं किसकी बात कर रहे है में बहुत बड़ोपा हर दिश सब्सक्राइब के वोपर और यह क्यों आया यह भी बात क्कुक वोड़ व्यक्षंथ के लिए आया कि विजएपी कवर्मेंट लाई है यह बिजएपी गोवर्मेंट लेकिए जब बीजएपी गोवर्मेंट दोचा 24 से पहले इलक्शन होने वाले थे तब लेकि आई यह सर निव टेक्स रिजीम में गॉवंपनें क्या बोला आप टू सेवन लैक पर क्या मिल कि देख लो सर्ट इस टार्टिंग के तीन लाख जीरो अगले तीन लाख पर पंदरह जार और अगले एक लाख पर दस अजार किता बन गया 25 तो सर्ड रीबेट भी किती देदी 25 तो इसको हमने कार दिया या तो पता चल जाएगा एक-दो महीने में एक-दो महीने नहीं कुछ दिनों में आपका बैस तो महीने में कंपलीटी हो जाएगा तो या तो कुछ दिनों में पता चल जाएगा अगर पता नहीं चलता है तो ICI मेटीरियल आ जाने दो अपडेटेड तो पता चल जाएगा अभी ICI ने भी कोई अपडेट नहीं किया है ICI इनकी टोटल इंकम है 6,90 जार सर ये कौन है 85 years है resident है और new tax regime है कौन सी ले रहे हैं बच्चा new tax regime tax भी बताओ और rebate भी बताओ tax भी बताओ rebate भी बताओ check section check में चैट section में बताना tax भी बताओ और rebate भी बताओ आराम से बताना आराम से किसी बच्चे ने hse add कर दिया घजेडा hse add नहीं होता है hse सबसे last में add होता है राज hse add नहीं होता है चलो लोगों का answer सही आरने लग गया है चोविस अजार नहीं टेक्स तो है जीरो और rebate भी बताओ किसी के यहां से disturbance आ रही है चोटी सी अगर मानलो total income है साथ लाग दस रुपए कितनी है 7,10,40 बताओ और rebate भी बताओ या कि मालने टेक्स टेक्स भी बताओ और रिवेट भी भी बताओ न्यू टेक्स रिजीम टेक्स भी बताओ और रिवेट भी बताओ 7,10,00 रुपे 7,10,00 रुपे 25,00 एक क्या विद हैसी टेक्स हमेशा विद हैसी बताते हैं अब आप बड़े हो गए हो बच्चे जैसे बच्चे जैसे वियम मत करना अब बड़े हो गए हो आप 26,000 का टेक्स बना और रिवेट जीरो अब का यहीं आंसर है मुझे एक बात बताओ जो कॉंग्रेस गवर्मेंट रिवेट लेके आई थी उसमें क्या कमी थी कॉंग्रेस गवर्मेंट जो रिवेट लेके आई थी ओल्टेक्स रिजीम में उसमें क्या कमी थी पाच लाग की इंकम से उपर रीबेट नहीं मिलती थी, चाहे थोड़ा सा भी इंकम बन रहा है तो टेक्स पूरा, अगर थोड़ा सा भी इंकम बन रहा है, तो टेक्स पूरा, अगर थोड़ी सी इंकम बन रहा है, तो टेक्स पूरा, लेकिन इस बात का ध्यान रखा निव टेक्स रिजीम में, अगर आपका टेक्स थोड़ा सा जादा है, तो आपको रीबेट मिल जाएगा, क्या मिल जाएगा, जितनी इंकम जितना टेक्स जादा है, अब मुझे बताओ, टेक्स बिफोर एचेसी कितना था, 25,000, तो गौर्मेंट ने क्या बोला, 25,000 रुपे का टेक्स है, जबकि इंकम कितनी है, इंकम जादा कितनी है, इतनी रुपे है, तो गौर्मेंट ने क्या बोला, गौर्मेंट ने क्या बोला, इस्टेप नमबर वन, इस्टेप नमबर वन में गौर्मेंट ने क्या बोला, इस्टेप नमबर वन, टेक्स ओन, सात लाग दस रुपे, बिफोर एचेसी, अब बिफोर एचेसी बात कर रहे स्टेप नंबर टू स्टेप नंबर टू एडिशनल इंकम एडिशनल इंकम कितनी है तो रीबेट किती मिल जाएगी 24,90,90 रीबेट मिल जाएगी क्या बात कर रहे हो सर्थ तो रीबेट के बाद टेक्स किता बचेगा 10 रूपीज 10 रूपीज प्लस 10 रूपीज सर ये बात समझाई की नहीं आई ये सर यानि कि सर न्यू टेक्स रिजीम में 7 लाग के उपर आपको रीबेट मिलता है लेकिन ये रीबेट वह वाला रीबेट नहीं है जो अभी पढ़के आई है ये रीबेट मार्जिनल रिलीव जैसा है ये सर अगर हमनों की सावन लाग के बाद जो टैक्स है वो टू लाग कुटी थाउजन तक जब तक रॉस नहीं होगा तक हमेरी बेट मिलता रहेगा क्या बोलगे इतना gefallenा मिलेगा अरे नहीं नहीं देख मेरी बात अगर सात लाग चाली सजार 임कम है टैक्स बचाप कोई रीबेट हि 100 थाउजन 29 थाउजन इंकम कितनी जादा है चालीस हजार चालीस हजार हो टेक्स कितना है 29,000 तो कोई रिबिट नहीं मिलेगी समझे की नहीं अगर साथ लाग बारा जार है अब बताओ टेक्स बिफोर एचेसी 26,200 25 26 26 200 इंकम कितनी ज्यादा है 12,000 तो रिबेट कितना मिल जाएगा 14,000 तो अगया रिबेट मिल किया तो टेक्स कितना बना 12,400 अगर इंकम है 7,15,000 बताओ नहीं 7,15,000 नहीं 7,20,000 लेते हैं 20 भी नहीं 20 पे भी टेक्स ज्यादा बनेगा 7,25,000 अब बताओ नहीं 25 भी नहीं 25 पे भी टेक्स ज्यादा ही बनेगा ज्यादा ही बनेगा डेफिनिटली ज्यादा ही बनेगा तो टीस अजार अब बताओ साथ लाग तीस अजार टेक्स किता बन रहे है बिफोर एचेसी 28,000 पुरा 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 येस सर्थ ओके 729 पे बताओ अच्छा रीबेट नहीं मिलेगा है ना समझ गए होंगे आप रीबेट नहीं मिलेगा अब 729 पे बताओ 27,900 27,900 27 कैसे हो सकता है जादा होगा अच्छा हाँ सोरी सोरी अरे 29 पे नहीं आगे जाना है ना 31 पे बताओ आगे जाने पीछे नहीं जाना 28,100 20 28,100 नहीं नीचे आना था सही है मतलब 730 के बाद तो रीबेट भी बने गई है ना थोड़ा नीचे ही आना 27,27 पे बताओ 27,700 इसमें रीबेट मिल रहा है 25 से कम करना होगा इसिंग नहीं नहीं यार क्लोज आगे बताओ कितना क्लोज आगे है अरे बहुत क्लोज आ अब बताओ 27,500 भी बताओ 27,750 ठीक है 800 भी बताओ 27,800 क्या बात कर रहे हो सच में क्या बात है यानि कि अगर किसी की इंकम सात लाग है सात लाग 27,800 है तो उसका रीबेट जीरो हो गया समझेगी नहीं अगर किसी की इंकम सात लाग 27,800 है तो उसका रीबेट है और अगर इससे कम है तो रीबेट बनेगा और इससे जादा है तो रीबेट है यह 27,000 780 आ रहा है 780 आ रहा है गया 10-20 रुपे तो आप करी लोगे उपर निचे मतलब मैं तो ऐसी टाइम पास कर रहा हूं मैं तो टाइम पास कर रहा हूं प्रोविजन बढ़ा चुगा यह तो टाइम पास चल रहा है समझेगी नहीं समझ गए बात यह तर यह रीबेट कैसा है MR की तरह कैसा है MR देखो पड़ो स्टेप नमबर वन कैल्कुलेट टेक्स ऑन टोटल इंकम बिफोर है चीशी इंकम ओवर सेवन लैक स्टेप 2 स्टेप 3 स्टेप 1 माइनस स्टेप 2 इकल रीबेट बागी सब आप घर पे करी लोगे यह आपका हो गया चैप्तर कंप्लीट homework क्या है पूरा चैप्तर homework क्या है बचा full chapter is that ok प्यार भरा yes लिखके बतादो एक रप्यार भरा yes लिखके बतादो और बताओ class कैसी लगी confidence आया क्या लगता है भार देंगे क्या लगता है पाड़ देंगे यह एक सेंटेंस लिखा है मैंने क्या है यह सेंटेंस क्रीन के उपर एक सेंटेंस है क्या है यह जिवाइज ट्री टैम सौन यह ओन और आइसे करवा देगा कैसे करवाएगा अटेम्ट लगागे मतलब या तो फुद तीन बार रिवाइज कर लो या इसे करवाएगा करना तो पड़ेगा दूसरा यह जो मेरे जैसे टीचर है ना जो बिचारे कमा तो पा नहीं रहे वो लोग क्या करते हैं इंपोर्टेंट टॉपिक फॉर एक्जाम्स गारंटी देता हूं किसी के सूपर फिफ्टी में एक क्वेशन अगर एक्जाम में आ गया कभी कभी किसी टीचर के सूपर फिफ्टी क्वेशन में एक क्वेशन भी एक्वेशन में देखा है इसा नहीं होता कि जो चैप्र आप छोड़के जाते हो क्योंकि टीचर ने मना किया दा उसी चैप्र से दस मां का वेशन आ गया यह सब्सक्राइब कर दो लेकिन रिकोर्डिंग वालों के लिए फिर भी लोगों को समझ नहीं आती और रिकोर्डिंग वालों एक चीज ध्यान रखना अगर आप 1.5 की स्पीड से देख रहे हो तब भी तीन गंटे ही लग रहे हैं नोटिस करके देखना यह सब्सक्राइब क्यों कॉंसे पूरा हो गया अब खुद समझ रहे हैं कि टीचर ने तो समझा दिया आप मैं समझता हूं अरे नालाइक इससे अच्छा एक की स्पीड पर देख लेता टीचर के साथ-साथ समझ आ जाता लास्ट क्या है यह आज आपको समझ आया होगा कि जब मैं क्वेशन पूछ रहा था तो आप एयर पे ध्यानी नहीं दे रहे थे एज पे ध्यानी नहीं दे रहे थे यह सर यह एक्चुली आपकी गल्फरेंड है अगर इज़त नहीं करोगे ना तो थोड़के चली जाएगी तो प्लीज क्वेशन की इज़त करो इज़त का मतलब कि अच्छे से बढ़ो जीव टाइंग समझे ना जब पहला पहला प्यार हुआ था तो आप उसके लिए कोल्डरिंग खरीदते थे ना चिप्स लेके जाते थे थे ना आपने डायरेक नी तो नहीं बोला गल्फरेंड बनेगी गया थोड़ा सा इज़त दिया ना टाइम दिया ना तो वैसे ही क्वेशन को भी दो जिसके उपर मैं रेंक लेके आया जितनी जल्दी समझ जाओगे उतनी जल्दी पास हो जाओगे अधर्वाइज माई 2025 का बैच रिकोड़ेड मिलता है ठीक है चलो ओके थैंक यू एरी मच पॉर वाचिंग इस लेक्चर है ना रिकोर्डिंग बंद कर रहे हैं सबसे पहले तो अब कैसा लगा लेक्चर अब बहुत अच्छा जो यूट्यूब पे देख रहा है भाया कोमेंट करके बताना हम तो नहीं बताएंगे मत ब